हेलो दोस्तों, मैं DINESH CHOUDHARY लेकर आया हूँ हमारे YouTube knowledge श्रृंखला का अगला वीडियो। सबसे पहले आपको बहुत बहुत धन्यवाद, आपने मेरे YouTube channel को लाइक किया, शेयर किया और अपने दोस्तों तक पहुंचाया। मैं उम्मीद करता हूं आगे भी आप इसी प्रकार से इसको फॉरवर्ड करते रहेंगे। आइए संविधान को, जो कि एक यूनिट के रूप में हमारे सिलेबस में है, इससे रिलेटेड अब जो आगे परीक्षा आने वाली है, आज एडमिट कार्ड भी आ ही गए हैं, थोड़ा सा समय बचा हुआ है, तो 10 नंबर कैसे कवर करना है इस पर बात कर लेते हैं। आज का ये वीडियो 2-3 घंटे में आपको पूरे 10 नंबर दिलाने वाला है और मैं गारंटी देता हूं कि इस पूरे वीडियो के कवर करने पर हम इस यूनिट से एक भी प्रश्न नहीं छोड़ेंगे। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले भगवान गणेश का नाम लेकर श्री गणेशाय नमः बोलते हुए मेरे शिक्षक सुरेश पटेल सर को नमन कर लेते हैं। फोकस करते हैं, जैसा कि मैं हर वीडियो में सबसे पहले एनालिसिस करने की बात करता हूं, तो आज भी इस वीडियो में सबसे पहले एनालिसिस करते हैं और आपके दिमाग में जो पहले से जमा हुआ कुछ गलतियां हैं उनको हम ठीक कर लेते हैं। यूनिट 6 का जो सिलेबस है, हमें पता है कि आजकल पीएससी हर यूनिट से 10-10 प्रश्न पूछने लगी है, तो इससे भी लगभग 10 प्रश्न पूछे जाने हैं। हो सकता है 9 या 11 भी हो जाए। भारत का संविधान और अर्थव्यवस्था, इन दो टॉपिकों को शामिल किया गया है। और संविधान में मैं आपको क्लियर कर दूं कि पूरा संविधान नहीं दिया है। पूरा संविधान तो इतना बड़ा है कि पिछले 10 सालों से संविधान पढ़ने के बाद आज तक मैं परफेक्ट नहीं हो पाया, ये कह सकूं कि सब कुछ याद है। हाँ, संविधान याद है लेकिन सब कुछ याद नहीं है। तो आप भी कोशिश ना करें कि पूरा याद कर लें, कर ही रहे होंगे आप। ये जो टाइम है क्रूशियल टाइम आपके लिए, इसमें आप कुछ अनफालतू की चीज़ें पढ़कर अपना टाइम खराब कर रहे होंगे। मैं आपको यही समझाने के लिए ये वीडियो बनाया हूँ कि इस संविधान के सिलेबस में कुछ बेसिक से टॉपिक दिए हुए हैं और वो केवल ये हैं कि भारत शासन अधिनियम पढ़ने हैं दो, उन्नीस सौ उन्नीस और 1935, संविधान सभा पढ़नी है, संघीय कार्यपालिका, राष्ट्रपति और संसद पढ़ने हैं, नागरिकों के मौलिक अधिकार, कर्तव्य और नीति निर्देशक तत्व अर्थात भाग 3, 4 और 4 क इतना पढ़ना है, संवैधानिक संशोधन पढ़ने और सर्वोच्च न्यायालय पढ़ना है। इसके अलावा संविधान का कोई टॉपिक इस यूनिट से तो नहीं पूछा जाने वाला है। हाँ जरूर 10वीं यूनिट में हमसे 2-3 टॉपिक इसी से संविधान से, जैसे नियंत्रक, महालेखा परीक्षक, जैसे आप पीएससी वाला एक आयोग हुआ, ये वहां पूछे जाने तो वो वहां पढ़ेंगे, यहाँ की बात नहीं है। तो इस यूनिट से जो 10 प्रश्न हमसे पूछे जाने हैं वो यहाँ तक है। अब ये जो मैं आपको समझा रहा हूँ ये क्यों समझाया जा रहा है, ध्यान से सुनिए। थोड़ा सा समय है और अगर आप लोग ऐसी चीज़ें पढ़ने में लगे रहेंगे, जैसे मैं कुछ टॉपिक बता दूं, जैसे नागरिकता हो गया, जैसे संविधान का भाग 1 हो गया, जैसे संविधान में जो केंद्र राज्य संबंध एक बहुत बड़ा टॉपिक है, वो हो गया, या चौदह हो गया, या पंद्रह, भारतीय संविधान का भाग सोलह, सत्रह, अठारह हो गया। इस संविधान के सिलेबस में कहीं भी ये टॉपिक नहीं दिए हैं। और मैं एनालिसिस करके आपसे ये बात कर रहा हूँ, बिना तर्कों के आधार पर बात नहीं करता, मैं सरकारी व्यक्ति हूँ, आंकड़ों के आधार पर बात करता हूँ। पिछले साल में जो पेपर्स दिए हैं उनका पूरा एनालिसिस किया है, ए टू जेड एनालिसिस करने के बाद क्लियर है ये बात कि इतने टॉपिक से बाहर एक भी प्रश्न अभी तक तो नहीं गया है और उम्मीद है कि इस साल भी नहीं जाएगा। तो अगर आपने अभी तक भी इस यूनिट को ढंग से कवर नहीं किया है तो केवल यही टॉपिक पढ़ने हैं, रिवीजन भी इन्हीं टॉपिक का करना है, इससे बाहर नहीं पढ़ना है। हाँ, मध्य प्रदेश का संविधान वाला जो यूनिट है, फोर्थ यूनिट, उसमें मध्य प्रदेश वाले कुछ ग्राम पंचायत के टॉपिक्स हैं वो वहाँ पढ़ेंगे, लेकिन इस यूनिट में इतने ही टॉपिक कवर किए हैं, मत पढ़िए इससे ज़्यादा, एक भी बात हमारे काम की नहीं है। ज़बरदस्ती की चीज़ें पढ़ने के चक्कर में महत्वपूर्ण चीज़ें छोड़ देते हैं, ये काम हमें नहीं करना है। मैं आप मैं कोई व्यवसायिक व्यक्ति नहीं हूँ, बड़ी ही ईमानदारी से ये बात बता रहा हूँ कि सारे प्रश्न जो 2022 में पूछे मैंने यहाँ रखे हैं, हम इनको एनालिसिस करते हैं और आप खुद रिजल्ट निकालिए कि क्या पूछा है। पहला क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री की अनुपस्थिति में मंत्री मंत्री परिषद की बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? तो राज्य की कार्यपालिका का प्रश्न है। लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो लोकसभा मतलब भारत की कार्यपालिका का प्रश्न है। राष्ट्रपति की क्षमादान की शक्ति, तो राष्ट्रपति का प्रश्न है। फिर से सिलेबस दिखाता हूं ये तीन प्रश्न के बाद में। संघीय कार्यपालिका, राष्ट्रपति और संसद, इन तीनों से बाहर कोई प्रश्न नहीं गया है। आगे बढ़ते हैं, राष्ट्रपति की क्षमादान शक्ति हो गई। एक मौलिक अधिकार को उस क्षण एक कोटेशन दिया है, तो किससे संबंधित कोटेशन है? मौलिक अधिकार से, तो ये टॉपिक भी हमारे सिलेबस में है। कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति के महाभियोग, तो फिर राष्ट्रपति से प्रश्न है। किस अनुच्छेद से भारत के राष्ट्रपति मुख्य न्यायाधीश के किसी उच्च न्यायालय की नियुक्ति करते हैं, न्यायाधीश की नियुक्ति करते हैं या स्थानांतरण करते हैं, तो वो भी राष्ट्रपति से रिलेटेड या न्यायालय से रिलेटेड टॉपिक में आ जाएगा। नेहरू ने संविधान सभा का उद्देश्य प्रस्ताव कब रखा, तो संविधान सभा टॉपिक में है। फिर इक्यानवेवा संविधान संशोधन, तो क्योंकि संविधान संशोधन खुद टॉपिक में दिया हुआ है। द्वैत शासन प्रणाली, तो दो अधिनियम दिए 1919 और 1935 का, तो उसी से पढ़ना है। संविधान सभा अकेले ही देश के लिए एक स्वदेशी संविधान का निर्माण कर सकती है, कोटेशन है और संविधान सभा से रिलेटेड है, तो वो भी इसी में दिया हुआ है। तो ऐसे हम ये जो बात समझना चाहते हैं वो मूल रूप से क्या है वो समझिए।
फिर से हम सिलेबस पे चलते हैं कि अभी जो मैंने आप लोगों को टॉपिक दिखाए उसमें से या जो प्रश्न दिखाए उसमें क्या एक भी ऐसा प्रश्न आपको दिखा जो नागरिकता से रिलेटेड हो, जो संविधान के भाग एक से रिलेटेड हो, या जो संविधान के यूनियन टेरिटरी वाले पार्ट सातवीं यूनिट या आठवीं यूनिट से भाग से संबंधित हो, या ग्यारहवें भाग से संबंधित हो, बारहवें भाग से संबंधित हो, केंद्र राज्य संबंध से संबंधित हो, कोई भी प्रश्न नहीं पूछा है। पूछा है तो या तो संविधान सभा पूछा है, या इन दो अधिनियमों को पूछा है, या संघ की कार्यपालिका में राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री या मंत्रिमंडल से पूछा है, या फिर नागरिकों के मौलिक अधिकार या कर्तव्य से पूछा है, या नीति निर्देशक तत्व से, या संविधान संशोधन या सर्वोच्च न्यायालय से संबंधित कोई प्रश्न पूछा है। इससे बाहर एक भी प्रश्न नहीं पूछा है। तो मैं ज़िम्मेदारी के साथ मैं आपसे ये बात कर रहा हूँ कि अगर हमारे सिलेबस में इतने ही टॉपिक दिए हैं तो फिर पूरा संविधान आज क्यों पढ़ना है। हाँ, पढ़ना जरूर है, मैं खुद भी पढ़ाऊंगा आपको, लेकिन आज इस समय पे इन सब टॉपिक को छोड़कर फालतू की चीज़ें पढ़ने से कोई अभिप्राय नहीं है। इसके अलावा कोई पॉइंट नहीं पढ़ना हमें सिक्स्थ यूनिट के सिलेबस में से। तो संविधान का बाकी का हिस्सा छोड़ दीजिए। क्यों? क्योंकि कुछ हिस्सा चौथी यूनिट में पंचायती राज के नाम से शामिल कर लिया है और थोड़ा सा हिस्सा अधिनियम वाली यूनिट में शामिल किया है, उसमें भी दो तीन अधिनियम आयोग वाली यूनिट में शामिल किया है, जिसमें भी यूपीएससी MPPSC की बात करनी है हमें, तो आयोग पढ़ ही रहे हैं हम अलग से एक यूनिट में, वो वहाँ पूछे जाएंगे। इससे बाहर का टॉपिक आपको अभी तो नहीं पढ़ना है और ये सारे टॉपिक मैं इस वीडियो में आपको पढ़ाने वाला हूँ और मैं गारंटी देता हूँ कि आपको पूरे के पूरे 10 नंबर दिलाऊंगा इस यूनिट से। आइए शुरू करते हैं। तो हमने जो क्वेश्चंस देखे उसके आधार पर आपने खुद ने एनालिसिस कर लिया होगा। अब दोनों अधिनियम को हम स्टार्टिंग में पढ़ लेते हैं, 1919 का अधिनियम और 1935 का अधिनियम। और कुछ नहीं करना है, केवल 10-10 विशेषताएं याद रख लो, आपका पूरा काम हो जाने वाला है दोनों अधिनियम से। क्या विशेषताएं हैं? भारत शासन अधिनियम <coughs> 1919, इसका मूल नाम क्या था? मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार। क्या नाम था? मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार। मॉन्टेग्यू कौन थे? उस समय भारत के सचिव। और चेम्सफोर्ड कौन थे? उस समय भारत के वायसराय। तो सचिव और वायसराय दोनों ने जो सुधार किए उसे मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार कहा गया। 1919 में यह अधिनियम आया और 1920 में यह अधिनियम लागू हुआ। ये दो बातें हमें याद रख लेनी है कि इसका नाम क्या था और इस अधिनियम का कब लागू किया गया। उसके बाद याद रखना है कि इसका उद्देश्य क्या था। तो इसका उद्देश्य याद रखिएगा, स्वशासन प्रदान करना या भारत में उत्तरदायी शासन प्रदान करना इस अधिनियम का उद्देश्य था। अब इसकी विशेषताओं पे आते हैं। इसकी पहली विशेषता जो थी वो ये थी कि केंद्र में द्विसदनात्मक व्यवस्था लागू की गई। द्विसदनात्मक व्यवस्था क्या आज हमारे देश में है? हाँ है।
हमारे यहाँ लोकसभा होती है, राज्यसभा होती है। तो इसकी शुरुआत कहाँ से हुई? इसकी शुरुआत हुई 1919 के अधिनियम से कि केंद्र में द्विसदनात्मक व्यवस्था आई, राज्यसभा के नाम से पुरानी चीज राज्य परिषद और केंद्रीय विधानसभा जो आज की लोकसभा है उसके सरी, उसके जैसी। तो उस समय की जो राज्य परिषद थी उसमें 60 सदस्य थे। कितने सदस्य थे? 60 सदस्य थे। उसमें दो प्रकार के सदस्य थे, एक थे निर्वाचित और एक थे मानोनीत। निर्वाचित कितने थे? 3 4 मतलब 34, और मानोनीत कितने थे? 2 6 26, क्योंकि 60 में से 34 गया तो 26 ही बचेगा। केंद्रीय विधानसभा में एक सौ चौवालीस सदस्य थे और उसमें भी निर्वाचित और मानोनीत का कैलकुलेशन है। निर्वाचित 104 थे, मानोनीत 40 थे, ये याद रखना है। इन दोनों का कार्यकाल उसी प्रकार अलग है जैसे आज की लोकसभा और राज्यसभा का कार्यकाल अलग है। देखो हमारे यहाँ आज की तारीख में लोकसभा का कार्यकाल है 5 वर्ष, राज्यसभा का ज़्यादा है 6 वर्ष। तो उस समय की राज्यसभा का जो है 5 वर्ष था और उस समय की लोकसभा का जो है वो 3 वर्ष था। याद रखना, केंद्रीय विधानसभा का कार्यकाल 3 वर्ष था और राज्य परिषद का कार्यकाल 4 वर्ष था। ये पहला फैक्ट था। इसमें दो बातें और याद रख लो कि दोनों के अधिकारों में समानता थी, लोकसभा और राज्यसभा की। केवल डिफरेंस था कि बजट जो था, कि अंतर यह था कि बजट पर स्वीकृति का अधिकार निचले सदन अर्थात केंद्रीय विधानसभा को था। याद रखना ये पॉइंट। और दूसरी पॉइंट कि दोनों के जो सदस्य इनका चुनाव जो है वो प्रत्यक्ष निर्वाचन होता था। कैसा निर्वाचन होता था? निर्वाचित सदस्यों का जो चुनाव है वो प्रत्यक्ष निर्वाचन विधि से होता था। ये इसका पहला पॉइंट है, इस अधिनियम की पहली विशेषता है। अगले पॉइंट पे याद रखा, देखिए चाहूं तो मैं भी आपको 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट, सत्रह सौ चौरासी का एक्ट, फलाना एक्ट, ढिमाका एक्ट सब पढ़ा सकता हूं, सब मुझे याद है, लेकिन इस समय पे आपको ये पढ़ा करने की मूर्खता मैं नहीं करूंगा। हो सकता है कि कुछ व्यावसायिक लोग करते हों ऐसा, लेकिन मैं एक व्यावसायिक व्यक्ति नहीं हूं, मुझे पैसे नहीं कमाने हैं, मैं केवल आपकी मदद करना चाहता हूं। इसलिए ये चीज़ें ध्यान रखिए कि हमें जो परीक्षा में आ रहा है केवल वही पढ़कर जाना है, वही रिवाइज करना है। आगे बढ़ते हैं। दूसरी इसकी जो विशेषता थी, प्रांतों में द्वैत शासन लागू किया गया था। क्या था? प्रांतों में द्वैत शासन लागू किया गया। अब ये जो द्वैत शासन है इसके जनक कौन थे? लियोनस कार्टियस। क्या नाम था उनका? लियोनस कार्टियस। इसके तहत क्या होता है द्वैत शासन के तहत? द्वैत शासन का अर्थ होता है दो दो लोग शासन करते हैं, अर्थात जो कोई शासन करने की प्रोसेस है उसे दो लोगों में बांट दिया जाता है। एक सूची पे कुछ, एक विषयों पर कोई कानून बनाएगा, दूसरे विषयों पर कोई और बनाएगा। तो प्रांतों में जो बांटा गया वो इस तरीके से था कि हस्तांतरित विषय और आरक्षित विषय के रूप में दो प्रकार से विषय बांट दिए।
हस्तांतरित विषय गवर्नर के अधीन थे और उन मंत्रियों की सहायता से राज्य विधान परिषद के प्रति, जो मंत्री राज्य विधानसभा के प्रति उत्तरदायी थी, उनकी मदद से गवर्नर जो है वो शासन करता था। राज्यों की बात की जा रही है, प्रांतों की बात की जा रही है। देखो, आज जिन्हें हम राज्य कहते हैं उस जमाने में उन्हें प्रांत कहा जाता था, तो प्रांतों में देश शासन लागू किया, केंद्र में नहीं किया। याद रखना, केंद्र में बागी करेंगे। आरक्षित विषय, इनका शासन कौन करता था? तो गवर्नर का की कार्यकारी कार्यपालिक परिषद होती थी, जो किसी के प्रति उत्तरदायी नहीं होती थी, वो करती थी इनका शासन। और ये व्यवस्था असफल रही थी, याद रखना, इसको बात बंद कर दिया गया था 1921 से ही। आगे बढ़ते हैं। इसकी जो तीसरी विशेषता है कि वायसराय की कार्यकारिणी के छह सदस्यों में से तीन सदस्य भारतीय होंगे, ये प्रावधान कर दिया। वायसराय की कार्यकारिणी, अभी हमने पढ़ा ना कि कार्यकारिणी, कार्यपालिक परिषद, तो ऐसे ही वायसराय की जो कार्यकारिणी थी उसमें कुल छह सदस्य होते थे, उन छह में से तीन भारतीय होंगे, ये प्रावधान इस अधिनियम में किया गया है। क्या प्रावधान किया कि टोटल गवर्नर की काउंसिल में जो छह सदस्य हैं उनमें से तीन भारतीय होंगे, तीन भारतीय होंगे, लेकिन कमांडर इन चीफ को छोड़ करके ये अपवाद रख दिया कि ये जो है वो भारतीय नहीं होगा। अगला जो विशेषता थी कि प्रत्यक्ष निर्वाचन व्यवस्था प्रारंभ की गई। याद रखिए, इससे पहले भारत में जो भी ब्रिटिशों द्वारा चुनाव कराए गए वो अप्रत्यक्ष चुनाव थे। भारत में पहली बार प्रत्यक्ष चुनाव की शुरुआत 1919 के अधिनियम से हुई है। याद रखना, 1919 का अधिनियम प्रत्यक्ष निर्वाचन कराने वाला अधिनियम है और निर्वाचन की शुरुआत अठारह सौ बानवे के अधिनियम से हमारे यहाँ हुई थी। अगला पॉइंट है सांप्रदायिक आधार पर सिखों, भारतीय ईसाइयों और आंग्ल भारतीयों के साथ यूरोपियों को पृथक निर्वाचन क्षेत्र दे दिया। याद रखिए, पृथक निर्वाचन क्षेत्र जो है वो इस समय सिखों को दिया गया, भारतीय ईसाइयों को दिया गया और आंग्ल भारतीयों को दिया गया, यूरोपियों को दिया गया। हमें पता है कि मुसलमानों को पृथक निर्वाचन 1919 में दे दिया था, तो मुस्लिमों के लिए पृथक निर्वाचन की व्यवस्था 1919 नौ में कर दी थी। इस समय सिखों के साथ भारतीय ईसाई और आंग्ल भारतीयों को कर दिया गया। और 1935 का अधिनियम जब हम आगे पढ़ेंगे तो उसमें महिलाओं, मजदूरों, दलितों के लिए पृथक निर्वाचन की व्यवस्था की गई। तो सांप्रदायिक पंचांग जो है वो उस समय आ जाएगा। याद रखिए, सांप्रदायिक आधार पर सिखों, भारतीय ईसाइयों और आंग्ल भारतीयों और यूरोपियों को पृथक निर्वाचन इस 1919 के अधिनियम से दिया है। अगला पॉइंट है सीमित मताधिकार। देखिए, यहाँ जो वोट डालने का अधिकार था वो कुछ ही लोगों को दिया, जो टैक्स भरते थे, जिनके पास पर्टिकुलर एक संपत्ति थी, जो फलानी मैट्रिक्स की परीक्षा पास कर चुके हैं, वही लोग वोट डालते थे और ये सदस्य चुन लिए जाते थे। भारत का हर एक नागरिक इस निर्वाचन में भाग नहीं लेता था, वो तो आज़ादी के बाद लेना शुरू करेगा। अभी भी वोट परसेंट उतना नहीं है, लेकिन उस समय तो डालने का अधिकार ही नहीं था। आगे बढ़ते हैं, लंदन में भारतीय उच्चायुक्त कार्यालय स्थापित किया गया। सीधा प्रश्न आएगा कि लंदन में भारतीय उच्चायुक्त कार्यालय किस अधिनियम से स्थापित किया गया, तो 1919 के अधिनियम से, जो भारत सचिव के कुछ कार्य करने लगा या जिसे भारत सचिव को कुछ कार्य सौंप दिए गए। आगे बढ़ते हैं, भारत सचिव को महालेखा परीक्षक की नियुक्ति का अधिकार दे दिया। हमने पढ़ा ना सीएजी, तो सीएजी की नियुक्ति तो 1860 से होने लगी थी, लेकिन पहले उसकी नियुक्ति ब्रिटेन से होती थी। इस अधिनियम में 1919 के अधिनियम में प्रावधान किया गया कि भारत सचिव को महालेखा अधिकार परीक्षक की नियुक्ति करने का अधिकार होगा, वो अब नियुक्ति करने लगेगा। फिर केंद्रीय लोक सेवा आयोग, हमें पता है यूपीएससी की बात की जा रही है, तो यूपीएससी जो है वो 1926 में बना था। कब बना था? 1926 में बना था ली कमीशन की सिफारिश पर। और ली कमीशन कब बना था? 1924 में बना था, 23-24 में बना था। लेकिन उसके लिए प्रावधान कौन से अधिनियम में किया था? तो 1919 का अधिनियम कहता था कि केंद्र स्तर पर एक लोक सेवा आयोग होगा जो भर्ती परीक्षाएं कराएगा, और वो 1923-24 में जो ली आयोग बनता है उसकी सिफारिश पर 1926 में बनता है। और आगे इसकी विशेषता क्या थी कि पहली बार केंद्रीय बजट राज्यों से अलग कर दिए गए, अर्थात इस अधिनियम से केंद्र में एक अलग बजट, राज्य में एक अलग बजट की व्यवस्था की गई। ये परीक्षा में पूछे जाने वाले पॉइंट्स ही बता रहा हूं मैं, सारे पॉइंट्स कवर नहीं कर रहा हूं। फिर अगले पॉइंट पे आते हैं, एक संवैधानिक आयोग का गठन करने का प्रावधान किया गया जो 10 वर्ष में जांच करेगा कि जो कानून है वो सफिशिएंट है या नहीं है, उनमें क्या सुधार करना चाहिए। और इसी के आधार पर साइमन कमीशन नाम की जो चीज है, साइमन कमीशन की नियुक्ति की जाती है। साइमन कमीशन 1927 में बना, 28 में भारत आया। उसके बारे में हमने बहुत सारी बातें पढ़ी है कि लाला लाजपत राय पर लाठी चार्ज हुआ, हमने बहुत विरोध किया, सब बातें याद है। लेकिन ये पॉइंट याद रखना है कि वो बनाने साइमन कमीशन की नियुक्ति का प्रावधान किस अधिनियम में किया था, तो वो 1919 के अधिनियम में किया था। इस अधिनियम द्वारा पहली बार महिलाओं को मताधिकार दिया गया। अभी हमने पढ़ा कि हमारे यहाँ प्रत्यक्ष निर्वाचन की शुरुआत भी इसी से हुई और महिलाओं को पहली बार मताधिकार भी इसी से दिया गया। ये जो 12 पॉइंट्स मैंने आपको इस अधिनियम के लिए बताए हैं, ये याद रखना, इससे ज़्यादा नहीं पढ़ना है। पढ़ाने में मैं भी पढ़ा सकता हूँ खूब सारा, लेकिन अभी क्रूशियल टाइम है, केवल इन्हीं को रिकॉल कीजिए। आगे बढ़ते हैं।
भारत शासन अधिनियम 1935, 1935 का जो अधिनियम है ये क्या कहता है, देखिए इसमें कितने अनुच्छेद थे, तो उल्टी गिनती कर लीजिए, वन टू थ्री, तीन सौ इक्कीस अनुच्छेद थे और 10 अनुसूचियां थी। कितनी अनुसूची थी? 10 अनुसूचियां थी। इसकी पहली विशेषता हो गई। भारत शासन अधिनियम जो है वो 1935 है, उसमें 321 अनुसूचियां हैं और सॉरी अनुच्छेद हैं और 10 अनुसूचियां हैं। इससे पहली बात जो की गई, इसकी विशेषताएं पढ़ते हैं। अखिल भारतीय संघ की स्थापना का प्रावधान किया गया। क्या किया गया? अखिल भारतीय संघ की स्थापना का प्रावधान, जिसमें तीन चीजें शामिल होंगी। कौन कौन सी? 11 प्रांत शामिल होंगे, कमिश्नरी क्षेत्र शामिल होंगे, उस समय 6 कमिश्नरी क्षेत्र थे, और देसी रियासतें। तो देसी रियासतें जो है उनको स्वैच्छिक कर दिया गया था कि प्रांत तो अनिवार्य रूप से शामिल होंगे, दूसरी बात कमिश्नरी क्षेत्र अनिवार्य रूप से शामिल होंगे, लेकिन तीसरा पॉइंट देसी रियासतों को स्वैच्छिक किया गया कि अगर वो चाहे तो शामिल हो, तो एक भी देसी रियासत शामिल नहीं हुई। और रियासतों के शामिल ना होने के कारण ही ये प्रावधान अखिल भारतीय संघ का बनाने का प्रावधान फेल हो गया, नहीं बन पाया अखिल भारतीय संघ। याद रखना ये बात, 1935 के अधिनियम ने भारत में एक अखिल भारतीय संघ बनाने की व्यवस्था की, लेकिन उसमें एक पॉइंट डाला कि देसी रियासतें स्वेच्छा से इसमें शामिल हो सकती हैं, तो उस कारण से स्वेच्छा से कोई शामिल हुआ ही नहीं और ये अखिल भारतीय संघ नहीं बन पाया। आगे, और शासन करने हेतु तीन सूचियां बना दी गई, प्रांत परिसंघ सूची, प्रांतीय सूची, समवर्ती सूची, और जो बच जाए उसे कहते हैं अपशिष्ट सूची। तो देखिए, परिसंघ सूची पर कानून बनाने का अधिकार केंद्र की सरकार को, प्रांतीय सूची पर कानून बनाने का अधिकार प्रांतीय सरकार को, समवर्ती सूची पर दोनों कानून बनाएंगे, और जो बच गए क्षेत्र जिन पर वायसराय को अधिकार होगा या वायसराय को अधिकार होगा कि वो अवशिष्ट सूची पर कानून बनाए। तो चार सूचियां हो गई। इन सूचियों का जन्म किस अधिनियम से हुआ है? 1935 के अधिनियम से। परिसंघ सूची में कितने विषय हैं? 59। राज्य सूची या प्रांत सूची में कितने विषय है? 54। समवर्ती सूची में कितने विषय है? 36। ऐसे तीन सूचियां बना दी। और ये सब काम कब हुआ है? 1935 के अधिनियम से। तो अगर मैं आपसे ये प्रश्न पूछूं कि आ, सूचियों की अवधारणा किस अधिनियम से भारत में आई, तो 1935 के अधिनियम से। केंद्र राज्य संबंधों की अवधारणा किस सूची से आई, तो वो भी 1935 के अधिनियम से। तो ये इसकी पहली विशेषता याद रखना। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए, हमने पिछले वाले 1919 के अधिनियम में पॉइंट पढ़ा था कि प्रांतों में द्वैत शासन लागू किया गया, जबकि केंद्र फ्री था।
केंद्र में तो द्विसदनात्मक व्यवस्था की थी, तो यहाँ 1935 के अधिनियम में केंद्र में द्वैत शासन लागू कर दिया गया है। हस्तांतरित और आरक्षित नाम से दो विषय बांट दिए गए हैं, लेकिन यह व्यवस्था भी लागू होगी ही नहीं। क्यों? क्योंकि आपका भारत संघ तो बना ही नहीं, अखिल भारतीय संघ बन ही नहीं पाया, तो दो चीजें बन ही नहीं पाई। अगली बात, प्रांतीय स्वायत्तता, ये क्या पॉइंट है? तो प्रांतों में जो द्वैत शासन लागू किया गया था उसे समाप्त कर दिया और उन्हें फ्री हैंड कर दिया। मतलब कानून बनाने के लिए प्रांतों में जो द्वैत शासन की व्यवस्था थी उसको समाप्त कर दिया और प्रांतों को स्वायत्त कर दिया गया। याद रखना, स्वायत्त करने का आधार 1935 का अधिनियम था। अब मतलब पहली बार इस अधिनियम से प्रांत स्वतंत्र यूनिट बने हैं, ये याद रखना, क्योंकि उनमें जो हस्तांतरित और वो आरक्षित विषय थे उसमें गवर्नर बनाता था, इससे उनको एक संवैधानिक आधार मिला। तो प्रश्न बनता है कि प्रांतीय संवैधानिकता का अधिकार आधार कौन सा अधिनियम था? 1935 का अधिनियम था। फिर प्रांतों में उत्तरदायी सरकार की स्थापना हुई, जिसमें गवर्नर के लिए उत्तरदायी मंत्रिपरिषद की मंत्रिपरिषद जिससे वो सलाह लेकर काम करे। देखिए वर्तमान में हमारे राज्यों में कौन होता है? राज्यपाल होते हैं, और राज्यपाल का इंग्लिश ट्रांसलेशन क्या होता है? गवर्नर। तो ये जो व्यवस्था है वर्तमान में, ये 1935 के अधिनियम से आ गई है कि एक गवर्नर होगा जो मंत्रिमंडल और मुख्यमंत्री की सलाह पर काम करेगा, और वो व्यवस्था इसी अधिनियम से आ रही है कि प्रांतों में उत्तरदायी सरकार की स्थापना होगी जिसमें गवर्नर अर्थात राज्यपाल और मंत्रिमंडल होगी, और मंत्रिमंडल की सलाह से काम करेगा कौन? गवर्नर। तो वर्तमान में भी यही पैटर्न फॉलो होता है। यह व्यवस्था 1937 में लागू की गई, लेकिन अंग्रेजों को लगा कि इससे भारतीय जो है वो राजनीति में शामिल हो जाएंगे, इसलिए 1939 में इसे फिर से समाप्त कर दिया। याद रखना, लेकिन शुरू तो हो चुकी है। फिर संघीय न्यायालय, हमारे भारत में संघीय न्यायालय 1861 में बन चुका था, एलिजा इम्पे की अध्यक्षता में, पहला न्यायालय था वो। लेकिन पूरे भारत के लिए जो न्यायालय है वो 1935 के अधिनियम से बनेगा। एक संघीय न्यायालय की स्थापना 1935 के अधिनियम से 1937 में होगी। याद रखना, 1935 के अधिनियम से 1937 में पहली बार एक संघीय न्यायालय बनेगा, जिसमें एक मुख्य जज और दो अन्य जज या एक मुख्य न्यायाधीश और दो अन्य न्यायाधीश बनाए जाएंगे। इसका अधिकार क्षेत्र प्रांतों, देसी रियासतों सब तक सब तक रहेगा। और अंतिम जो निर्णय लेने की व्यवस्था उस समय थी वो भारत का सर्वोच्च न्यायालय नहीं लेता था, वो प्रीवी काउंसिल होती थी, कहाँ? ब्रिटेन में, लंदन में वो लेती थी। अर्थात अंतिम निर्णय का जो प्रावधान है लेने का वो प्रीवी काउंसिल को दिया गया जो लंदन में बैठती थी। ये इसकी विशेषता थी, याद रखना। आगे बढ़ते हैं, प्रांतों में द्विसदनात्मक व्यवस्था। देखो पिछले 1919 के अधिनियम से प्रांतों में द्वैत शासन और केंद्र में द्विसदनीय व्यवस्था लाए। तो 1935 के अधिनियम से प्रांतों में द्वैत शासन समाप्त कर दिया और प्रांतों में द्विसदनीय व्यवस्था ले आए। तो प्रांतों में द्विसदनीय व्यवस्था लाई गई, सारे प्रांतों में नहीं आई थी ये, 11 में से केवल 6 प्रांतों में आई। नाम चाहो तो याद कर लो, ए बी एम ऐसे याद कर सकते हैं, A for Assam, B for Bombay, Bengal और बिहार, एम फॉर मद्रास और संयुक्त प्रांत, ऐसे पांच छह प्रांत थे टोटल। और आगे बढ़ते हैं, इसकी और क्या विशेषता थी, सांप्रदायिक निर्वाचन का विस्तार किया गया। मैंने पिछले पॉइंट में बताया था कि देखिए मुस्लिमों को सांप्रदायिक निर्वाचन में शामिल किया 1909 के अधिनियम से, फिर 1919 के अधिनियम से सिखों, आंग्ल भारतीयों और भारतीय ईसाइयों और यूरोपियों को शामिल कर लिया, और 1935 के अधिनियम से महिलाओं, दलितों और मजदूरों को सांप्रदायिक निर्वाचन दिया गया, जिससे सांप्रदायिक निर्वाचन का विस्तार हुआ दलितों, महिलाओं और मजदूरों तक। ये पॉइंट याद रखना। मताधिकार का विस्तार किया गया, मतलब ज्यादा जनसंख्या को वोट डालने का अधिकार दिया क्योंकि ज्यादा लोग चुनने हैं। तो खैर वो सबके लिए, सबको नहीं दिया गया था, केवल जो उसके आधार थे, जो मानक थे, उनको कम कर दिया गया था। फिर भारतीय परिषद को समाप्त कर दिया। हमें पता है कि भारतीय परिषद बनाई गई थी उन्नीस सौ अट्ठावन के अधिनियम से, पंद्रह सदस्यों की, उसको इस अधिनियम के तहत समाप्त किया गया है। और आगे बढ़ते हैं, भारत में जो रिजर्व बैंक बनी है, रिजर्व बैंक अधिनियम 1934 से 1 अप्रैल 1935 में जो बैंक बनी, रिजर्व बैंक की स्थापना 1935 के अधिनियम से हुई। संघीय लोक सेवा आयोग हमने पिछले अधिनियम में बनाया था, तो इस अधिनियम से संघीय लोक सेवा आयोग के साथ साथ राज्य लोक सेवा आयोग और संयुक्त लोक सेवा आयोग या प्रांतीय लोक सेवा आयोग और संयुक्त लोक सेवा आयोग बनाने के प्रावधान किए गए, याद रखना। तो अगर हमसे पूछ लिया जाए कि मध्य प्रदेश या प्रांतीय लोक सेवा आयोग बनाने का प्रावधान किस अधिनियम से किया था, तो 1935 के अधिनियम से किया था। फिर बर्मा को म्यांमार से अलग कर दिया, हमें पता है। मध्य प्रदेश के लिए काम की बात है कि बारार को मध्य प्रांत में शामिल कर लिया। पहले बरार एक पृथक क्षेत्र था जिसे 1935 के अधिनियम से मध्य प्रांत का हिस्सा बना दिया गया था। फिर अगला विशेषता है कि यह अधिनियम 1936 में लागू हुआ, मैं पहले ही बता चुका हूं। उन्नीस सौ सैंतीस में इसी के तहत चुनाव हुए और जो चुनाव हुए उनका रिजल्ट क्या था कि पांच राज्यों में तो कांग्रेस की सरकार बन गई थी उस समय। पांच राज्यों में जो उनको, क्योंकि प्रांतीय स्वायत्तता दी है तो पांच राज्यों में राज्यों की सरकार या प्रांतों की सरकार बनी, उसमें से पांच तो जो कांग्रेस ने बना दी।
पश्चिमोत्तर जो क्षेत्र है उसमें कांग्रेस और मिलीजुली सरकार, अन्य पार्टियों के साथ मिलीजुली सरकार बनी। पंजाब में यूनियनिस्ट पार्टी की सरकार बनी, बंगाल में कृषक पार्टी की सरकार बनी और सिंध में मुस्लिम लीग की सरकार बनी। ये याद रख लेना, सिंध में 1935 के अधिनियम से जो 1937 में चुनाव हुए हैं उनसे मुस्लिम लीग की सरकार है, पाँच राज्यों में या पाँच प्रांतों में कांग्रेस की सरकार है। इस प्रकार हमने 12 विशेषताओं में पूरा अधिनियम कवर कर लिया। कुछ छोटे-छोटे से बातें हैं जो घुमा करके पूछी जाती है, याद रखना। जैसे प्रांतों में द्वैत शासन किस अधिनियम से लागू किया गया, तो मैंने आपको क्लियर कर दिया है कि प्रांतों में द्वैत शासन 1919 और केंद्र में द्वैत शासन 1935। तो ऐसी सरल सी बात है। अब इसी पॉइंट का दूसरा कि प्रांतों में द्विसदनात्मक व्यवस्था तो 1935 और केंद्र में द्विसदनात्मक व्यवस्था तो 1919, ऐसे उल्टा है, ये रिवर्सिबल है, याद रखना। ऐसे छोटे-छोटे पॉइंट से कंफ्यूज नहीं होना है, केवल 12-12 विशेषताएं बताई हैं दोनों अधिनियम की, कंठस्थ कर लो इनको। वैसे मैंने समझा दिया है लेकिन फिर भी कंठस्थ कर लो, और नहीं होता है तो और मुझसे पूछो, मैं और बताने के लिए तैयार हूं, डिस्क्राइब करूंगा। इससे रिलेटेड दो तीन कोटेशन हैं जो और इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कुछ कोटेशन तो पूछ चुकी है एग्जाम, दो तीन कोटेशन मुझे और लगे इंपॉर्टेंट कि नेहरू जी ने कहा था कि ये एक कार है, ये अधिनियम को उन्होंने कार की संज्ञा दी। 1935 का जो अधिनियम है वह एक कार है जो जिसमें ब्रेक तो है पर इंजन नहीं है। कैसे, क्या कहा जवाहरलाल नेहरू, क्या कह रहे हैं कि एक कार है जिसमें ब्रेक तो है पर इंजन नहीं है। दास्ता का अधिकार पत्र किसने कहा? नेहरू जी ने कहा। याद रखना ये दोनों पॉइंट, एक कार की संज्ञा और एक दास्ता का अधिकार पत्र की संज्ञा नेहरू जी ने दी है। अंबेडकर ने क्या कहा? जब संविधान बना तो उस समय ये कोटेशन बोला था इन्होंने कि मुझे इस आरोप के संबंध में कोई क्षमा नहीं मांगनी है कि संविधान के प्रारूप में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के एक बड़े भाग को शामिल किया गया है। उन्होंने ये संविधान सभा में कहा था कि मुझे इस आरोप के ऊपर कोई क्षमा नहीं मांगनी कि हमने जो संविधान बनाया उसमें ज़्यादातर हिस्सा 1935 के अधिनियम से ले लिया गया है, ये कहा अंबेडकर जी ने। जिन्ना ने क्या कहा? मोहम्मद अली जिन्ना पूर्णतः सड़ा गला एवं बुरा कहकर के इसको नकार दिया, अस्वीकार कर दिया। याद रखना, किसने इसे सड़ा गला कहा? मोहम्मद अली जिन्ना ने। तो ऐसे हमने ये दो अधिनियम पढ़ लिए, 15-20 मिनट में दोनों अधिनियम कंप्लीट हो गए। पूरे अधिनियम पढ़ने की गलती मत करना, पूरी तरह कंफ्यूज हो जाओगे। केवल ये दो सिलेबस में दिए हैं, ये दो ही पढ़ेंगे।
आगे चलते हैं। अब हमें पता है कि हमारे सिलेबस में अगला पॉइंट क्या दिया हुआ है, संविधान सभा दिया हुआ है। तो अब हम पूरा संविधान ना पढ़ते हुए केवल संविधान सभा पढ़ लो। मेरे पास पढ़ाने के लिए तो खूब सारी बातें हैं, लेकिन मैं केवल संविधान सभा पर फोकस करूंगा। हमें संविधान सभा से रिलेटेड पॉइंट्स को फोकस कर लेना है। केवल और केवल वो बातें जो संविधान सभा से रिलेटेड हैं वो हम इस पॉइंट में पढ़ें। आगे बढ़ते हैं। तो संविधान सभा का विचार कहां से आया, संविधान सभा का विचार कैसे आया, इस पॉइंट पे फोकस करते हैं। तो सर्वप्रथम संविधान सभा का विचार अठारह सौ पंचानवे में बाल गंगाधर तिलक ने दिया था। ये पॉइंट मैं आपको पहले भी बता चुका हूं और फिर क्लियर कर रहा हूं कि भारत में संविधान सभा का पहला विचार बाल गंगाधर तिलक ने दिया था और उनके निर्देशन में एक विधेयक आया जिसका नाम था स्वराज विधेयक अठारह सौ पंचानवे। इसी ने पहली बार भारत में संविधान सभा की बात की थी। बीसवीं शताब्दी में गांधी जी एक भाषण देंगे और भाषण में कहेंगे कि भारतीयों का संविधान भारतीयों की इच्छा अनुसार बनाया जाना चाहिए 1922 में, और इसी से गांधी जी ने भारत में संविधान सभा की शुरुआत होनी चाहिए ये मांग उठाई। उन्नीस सौ उनतीस में नेहरू रिपोर्ट में प्रथम संविधान सभा निर्माण का प्रयास किया गया, ये प्रावधान किया गया उन्नीस सौ उनतीस की। ये मोतीलाल नेहरू वाली रिपोर्ट है कि भारतीयों के लिए संविधान सभा हो जो स्वयं का संविधान बनाए, ये प्रयास किया गया। आगे बढ़ते हैं। भारत की ओर से संविधान सभा की सर्वप्रथम मांग, ये मांग और वो पिछले वाले में डिफरेंस है, ये संस्थागत रूप से मांग है और वो बिना चाही हुई मांग थी, मतलब पता नहीं था कि हम क्या मांग रहे हैं लेकिन मांग लिया था, मतलब व्यवस्थित रूप से नहीं थी। लेकिन उन्नीस सौ चौंतीस में, उन्नीस सौ चौंतीस में रांची में जो स्वराज पार्टी बनाई गई थी उसके एक अधिवेशन में संविधान सभा की व्यवस्थित रूप से मांग की गई थी। एक कागज में लेटर लिखकर अंग्रेजों को दिया गया था, वो इस साल में हुआ था। तो व्यवस्थित मांग जो है वो उन्नीस सौ चौंतीस में स्वराज पार्टी द्वारा की गई थी रांची के अधिवेशन में। उन्नीस सौ चौंतीस में ही भारत में संविधान सभा के गठन का विचार एम एन राय ने भी दिया था, याद रखना। उन्नीस सौ छत्तीस में कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन में कांग्रेस ने भी संविधान सभा भारत में होनी चाहिए, उसका अर्थ, उसके महत्व की चर्चा की थी। तो कांग्रेस के किस अधिवेशन में संविधान सभा के महत्व या अर्थ की बात की गई? उन्नीस सौ छत्तीस के अधिवेशन में, लखनऊ अधिवेशन में। ब्रिटिश सरकार द्वारा सर्वप्रथम संविधान सभा की मांग को 1940 में स्वीकार किया गया या 1940 में मान लिया गया कि संविधान सभा होनी चाहिए, लेकिन अभी पूरी तरह स्वीकार नहीं करेंगे, देंगे नहीं हमको। तो ब्रिटिश सरकार द्वारा सर्वप्रथम संविधान सभा की मांग को 1940 के अगस्त प्रस्ताव में स्वीकार किया गया, दिया नहीं है, देंगे आगे।
ब्रिटिश सरकार द्वारा सर्वप्रथम संविधान सभा की मांग को अगस्त प्रस्ताव में माना, लेकिन क्रिप्स मिशन के माध्यम से एक कहा गया हमें पहली बार कि हाँ हम देंगे, संविधान सभा का गठन करेंगे। तो क्रिप्स मिशन 1942 में सर्वप्रथम ब्रिटिश सरकार द्वारा यह स्वीकार किया गया कि एक निर्वाचित सभा युद्ध के पश्चात संविधान निर्माण करेगी भारत भारत के लिए। आगे बढ़ते हैं। प्रारंभिक जब शुरुआत हुई संविधान सभा की तो मुस्लिम लीग ने जो है संविधान सभा का विरोध किया कि संविधान सभा नहीं बननी चाहिए, क्योंकि वो संविधान सभा भारत के लिए संविधान बना रही थी, पाकिस्तान के लिए नहीं। लेकिन बाद में मुस्लिम लीग शामिल हो गई। अंबेडकर भी वेल पहले शुरुआत में सहमत नहीं थे। अंबेडकर ने भी कहा कि उदासीनता और आंशिक विरोध के बाद में मतलब मुझे नहीं लगता है कि भारत हमें संविधान सभा बनाई जानी चाहिए, ऐसा अंबेडकर जी ने कहा। भारत शासन अधिनियम 1935 से पूरा अपना लो, वही हमारा, उससे हम शासन करेंगे। लेकिन इनके बावजूद भी थोड़ा विरोध करते हुए वो बाद में शामिल हुए और खुद ने ही फिर संविधान बनाया। एक संविधान सभा की आवश्यकता नहीं है 1935 के अधिनियम में, जो प्रावधान है उन्हीं से हम काम चला लेंगे, ऐसा कहा था अंबेडकर ने। ये पॉइंट्स आप लोग याद रखना। अब हम बात करते हैं संविधान सभा के गठन की। देखिए, संविधान सभा का गठन जो है वो किसने किया? कैबिनेट मिशन ने किया। किसने किया? कैबिनेट मिशन ने किया। और कैबिनेट मिशन कब बना? 24 मार्च 1946 को। कब बना? 24 मार्च 1946 को बना कैबिनेट मिशन। इस कैबिनेट मिशन ने चुनाव कराए या एक संस्था बनाई जिसका नाम पड़ेगा संविधान सभा। कब कराए चुनाव? तो जुलाई और अगस्त में 1946 में चुनाव कराए। और चुनाव कितने सदस्यों के कराए ये समझ लेते हैं। देखो, संविधान सभा में पहले 289 सदस्य थे, लेकिन जब पाकिस्तान को अलग कर दिया गया तो उसमें कुछ सदस्य चले जाने हैं, तो 90 सदस्य हमारे उसमें से चले जाएंगे। आगे हम देखेंगे इस आंकड़े को, तो फिर हमारे पास 299 सदस्य बचेंगे, ये हम आगे पढ़ेंगे। तो जो हमारे टू थ्री एटी नाइन सदस्य थे उनका कैसे चयन किया गया संविधान सभा के, वो समझ लेते हैं। 292 जो है वो गवर्नर के प्रांतों से चुनने थे, चार जो है वो कमिश्नरी क्षेत्रों से, चार कमिश्नरी क्षेत्रों से एक एक सदस्य चुनने थे, और 93 सदस्य जो है वो देसी रियासतों के आधार पर चुनने थे। और ऐसा ही क्यों किया? क्योंकि कैबिनेट मिशन ने प्रावधान किया कि हम 10 लाख की जनसंख्या पर अप्रत्यक्ष चुनाव कराते हुए या 10 लाख की जनसंख्या पर एक प्रतिनिधि हो तो उस आधार पर भारत में संविधान सभा बनाएंगे। अब देखिए, उस समय भारत की जो जनसंख्या थी वो लगभग 35 करोड़ थी, तो 35 करोड़ जनसंख्या के लिए 350 सदस्य होने चाहिए, लेकिन प्रॉपर 10 लाख हो ऐसा जरूरी नहीं था, कहीं 9 लाख, कहीं 8.5, कहीं 9.5, ऐसा कुछ प्रावधान था। तो इस हिसाब से टोटल 389 सदस्य बनाए गए हमारे संविधान सभा में। इनको हम क्वेश्चन के आधार पर देख लेते हैं कि ये 11 प्रांतों से चयनित हुए और जो 561 देसी रियासत थी उससे चयनित हुए।
प्रत्येक 10 लाख की जनसंख्या पर एक प्रतिनिधि बनाया गया। आनुपातिक प्रतिनिधित्व का पालन किया गया। आनुपातिक प्रतिनिधित्व मतलब आप समझ गए कि कहीं साढ़े नौ तो कहीं दस तो कहीं साढ़े आठ, कहीं नौ, जो एरिया थे उनके हिसाब से। और अप्रत्यक्ष मतदान विधि को अपनाया गया। ऐसा नहीं था कि सब व्यक्ति ने जा जाकर वोट डाले थे, अप्रत्यक्ष तरीके से, अर्थात उस समय की जो प्रांतीय सभाएं थी वो चुनी हुई थी, तो उन प्रांतीय सभाओं ने अपने अपने सदस्य चुन लिए। इस तरीके से को कह रहे हैं। जैसे आजकल राज्यसभा का चुनाव कैसे होता है, देखिए राज्यसभा सभा के सदस्यों का चुनाव कैसे होता है कि हमारी जो विधानसभा होती है वो जो विधानसभा के जो सदस्य होते हैं वो हमारे द्वारा, ये ये जनता द्वारा चुने जाते हैं। तो ये हो गए प्रत्यक्ष चुनाव। तो प्रत्यक्ष चुनाव तो किसका हो गया, विधानसभा के सदस्यों का। अब राज्यसभा के जो सांसद हैं इनका चुनाव हम कैसे करेंगे, तो ये लोग इनका चयन करेंगे। तो जनता द्वारा ये कैसा हो गया, अप्रत्यक्ष, और इन सदस्यों द्वारा ये कैसा हो गया, प्रत्यक्ष। तो हम यही कहना चाह रहे हैं कि जिस प्रकार राज्यसभा के सदस्यों का चयन हुआ उसी पैटर्न को फॉलो करते हुए संविधान सभा के सदस्यों का चयन अप्रत्यक्ष मतदान द्वारा इस पैटर्न को फॉलो करते हुए हुआ। उस समय की जो प्रांत थे उनसे चुन लिया गया या उनकी विधायिकाओं से सदस्यों को चुना गया। टोटल कितने सदस्य थे, 389 हमें पता है, जिसको हम तीन भागों में बांट सकते हैं, मुस्लिम, सामान्य और सिख। याद है सबको कि अगर संविधान सभा को तीन भागों में उस समय के लोगों ने बांटा कि या तो मुस्लिम थे कुल, सामान्य के नाम से और सिख के नाम से, अंग्रेजों ने इस पैटर्न को फॉलो करते ही भर्ती किए थे संविधान सभा के सदस्यों को। और अगर इसको मैं अंकों में डिवाइड करूं तो 389 सदस्यों में से 296 तो प्रांतों से हुए, क्योंकि चार कमिश्नरी क्षेत्र हो गए और 292 कमिश्नर, चार कमिश्नरी क्षेत्र और 292 जो है वो प्रांतों से आ गए, 93 देसी रियासतों से आ गए। तो इनका तो कोई चुनाव होगा नहीं, इनमें ये मुस्लिम, सामान्य और सिख वाला वर्गीकरण लागू नहीं होगा। ये वर्गीकरण केवल इन्हीं में लागू होगा, क्योंकि इनका चुनाव होना, इनको तो देसी रियासत के जो सदस्य हैं, जो राजा हैं, वो आपस में अंडरस्टैंडिंग से चुनने वाले हैं। और वहाँ ये पैटर्न फॉलो नहीं किया गया कि मुस्लिम होगा तो मुस्लिम ही चाहिए। तो इनमें 213 सामान्य मुस्लिम 79 और चार सिखों को स्थान मिला। जब फाइनली चुनाव हो गया तो उसमें 213 सदस्य जो हैं वो सामान्य से, 79 मुस्लिम और चार सिखों को स्थान मिला, ये याद रखना। और आगे बढ़ते हैं तो रिजल्ट जो था वो इसी पैटर्न पे रहा कि कांग्रेस ने कहीं चुनाव लड़ा होगा। तो देखो ये 296 का जो चुनाव लड़ा गया उसमें कांग्रेस को पार्टी वाइज देखें तो किसको कितना मत मिला, तो पार्टी वाइज कांग्रेस को 208 सदस्य, मुस्लिम लीग के 76 और पंद्रह जो है वो अन्य सदस्यों के रूप में, जैसे अभी हम पढ़ते हैं ना बीजेपी, कांग्रेस और अन्य, ऐसे कांग्रेस, मुस्लिम लीग और अन्य के रूप में इनका चयन हुआ। देसी रियासत में तो पार्टी आएगी ही नहीं क्योंकि देसी रियासत के सदस्य हैं वो तो। आगे बढ़ते हैं, देसी रियासतों ने शुरू में भाग नहीं लिया था, लेकिन हैदराबाद में वो धीरे धीरे एक एक करके शामिल होते गए संविधान सभा में। ये याद रखना, देसी रियासतों ने शुरुआत में इसमें भाग नहीं लिया, धीरे धीरे वो शामिल होते जाएँगे। हैदराबाद रियासत ने कभी भी भाग नहीं लिया। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि ऐसी कौन सी रियासत थी जिसने संविधान सभा में कभी भाग नहीं लिया, तो वो हैदराबाद की रियासत थी। संविधान सभा के गठन के समय तीन पोस्ट, ब्रिटेन का राजा कौन था? जॉर्ज सिक्स नाम का राजा था। प्रधानमंत्री कौन था? क्लीमेंट एटली था। और कैबिनेट मिशन के के अध्यक्ष कौन थे? पेथिक लॉरेंस थे। याद रखना, कैबिनेट मिशन में तीन सदस्य थे। कैबिनेट मिशन के तीन सदस्य कौन थे? पेथिक लॉरेंस, एबी अलेक्जेंडर और क्रिस्टोफर्स। तो ये तीन सदस्यों में जो पेथिक लॉरेंस है ये कैबिनेट मंत्री थे, इसलिए कैबिनेट मिशन कहा गया। आगे बढ़ते हैं, संविधान सभा के निर्माण को संविधान सभा ने किया है, इसलिए थोड़े से फैक्ट उसके बारे में पढ़ लेते हैं। 9 दिसंबर 1946 को प्रथम बैठक होती है और 211 सदस्य उसमें अवेलेबल होते हैं, उपस्थित होते हैं। क्यों 211? क्योंकि मुस्लिम लीग उस टाइम पे आ नहीं रही है, तो सदस्य की संख्या कम रहेगी। मुस्लिम लीग ने भाग नहीं लिया था। इसके अध्यक्ष तो उस समय पता नहीं था कि किसको अध्यक्ष चुने, तो एक जमाने पहले 1789 में फ्रांस में ऐसी संविधान सभा बनी थी, तो वहाँ जो सबसे बुजुर्ग व्यक्ति था उसको सभा का अध्यक्ष बनाया गया था। तो उसी पैटर्न को यहाँ से फॉलो कर लिया कि एक काम करो, इस सभा के सबसे जो वरिष्ठ सदस्य हैं वो सच्चिदानंद सिन्हा है, तो उनको अध्यक्ष बना दिया गया और एक उपाध्यक्ष बनाया गया फ्रैंक एंथोनी को। याद रखना, फ्रैंक एंथोनी मध्य प्रदेश के जबलपुर के थे। तो अध्यक्ष और उपाध्यक्ष हमें याद रहे, ये दोनों ही चेंज हो जाने वाले हैं अगली सभा में, क्योंकि मुस्लिम लीग इनका विरोध करेगी। तो अगला जो बैठक है वो 11 दिसंबर को होना है। 11 दिसंबर 1946 को सभा ने राजेंद्र प्रसाद को स्थायी अध्यक्ष के रूप में चुन लिया और उपाध्यक्ष जो है वो एच सी मुखर्जी चुने गए और बाद में उनको रिप्लेस करके बी टी कृष्णामाचारी, तो दो उपाध्यक्ष रहे, एच सी मुखर्जी और बी टी कृष्णामाचारी। तो अगर क्वेश्चन पूछा जाता है कि पहले अध्यक्ष कौन थे तो सच्चिदानंद सिन्हा, क्योंकि एक दिन के लिए बने लेकिन बने तो अध्यक्ष। पहले उपाध्यक्ष कौन थे तो फ्रैंक एंथोनी। पहले या स्थायी अध्यक्ष कौन थे तो राजेंद्र प्रसाद, और स्थायी उपाध्यक्ष कौन थे तो एच सी मुखर्जी, याद रख लेना। संविधान पारित होने के समय उपाध्यक्ष कौन थे तो बी टी कृष्णामाचारी, ऐसा आंसर हो जाएगा। और आगे बढ़ते हैं, संवैधानिक सलाहकार किसे नियुक्त किया गया? बी एन राव को, यह हमें याद रखना है। अगली बैठक होती है तेरह दिसंबर को, ये बहुत इंपॉर्टेंट डे, इस पर एक प्रश्न आया है कि जवाहरलाल नेहरू के द्वारा उद्देश्य प्रस्ताव रखा गया था कब? तेरह दिसंबर को। तेरह दिसंबर जो है वो पांचवी बैठक होगी, नौ दस ग्यारह बारह तेरह, ऐसे तेरह तेरह तारीख को हमने पांचवी बैठक में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने उद्देश्य प्रस्ताव रख दिया। और उद्देश्य प्रस्ताव पारित कब हुआ? तो देखो उद्देश्य प्रस्ताव रखा गया वो तारीख तो हो गई तेरह दिसंबर 1946, लेकिन पारित कब हुआ? ये पारित होगा 22 जनवरी उन्नीस को, 1947 को, याद रखना। तो ये ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। दिसंबर के बाद अगले साल का जनवरी आता है तो 1946 का दिसंबर और अगले साल का जनवरी तो कुछ ही समय में हो गया। ये उद्देश्य प्रस्ताव ही आगे चलकर क्या बनती है? प्रस्तावना बनती है, लेकिन ऐसी की ऐसी नहीं नहीं था ये। प्रस्तावना बड़ी, उसमें से कुछ काट छाट कर बनाई गई है, याद रखना है हमें। जो भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम था 1947 उसके पारित होने पर भारत से दो देश बन जाने थे। एक भारत बनना था और एक पाकिस्तान बन जाना था। तो जब पाकिस्तान बन गया तो हमारे जो टोटल 389 सदस्य थे, वो अब कट जाएँगे, टूट जाएँगे तो वो अब कितने हो जाएँगे? 299 हो जाएँगे। तो ये जो 39 का वर्गीकरण था 389 का, वो प्रांतों से 296 और देसी रियासतों से 93 का था। तो अब 299 सदस्य जब रह गए तो उसमें दो सौ उनतीस प्रांतों से और 70 देसी रियासतों से इस पैटर्न पे आ गए हम। याद रखना, पाकिस्तान को हमने कब अलग किया, किस अधिनियम से अलग किया, तो भारत स्वतंत्रता अधिनियम 1947 से अलग किया। याद रखना है, संविधान सभा का विभाजन किस अधिनियम से हुआ, तो अभी भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1947 से हुआ है। आगे बढ़ते हैं, इससे रिलेटेड कुछ फैक्ट हैं। संविधान सभा की बैठक कुल कितनी हुई, तो कुल 11 बैठकें हुई है। संविधान सभा की बैठक अलग है और प्रारूप समिति की बैठक अलग है। देखो, प्रारूप समिति वो छोटी सी समिति है सात सदस्यों की, जो असली में संविधान को बनाने वाली है, लिखने वाली है, प्रारूप तैयार करने वाली। संविधान सभा वो है जो अलग-अलग समितियों के माध्यम से पूरा डाटा तैयार करके पारित करने वाली है। तो संविधान सभा की कुल कितनी बैठकें हुई हैं? ग्यारह बैठकें हुई हैं, ये याद रखना। संविधान के प्रारूप पर 114 दिन तक विचार किया गया। कितने दिनों तक? 114, 114 डेज तक विचार किया गया। 1949 में राष्ट्रमंडल की सदस्य सदस्यता का संपन्न की गई या उसकी सदस्यता ले ली हमने। समितियों के माध्यम से संविधान सभा, संविधान बनाया गया है। तो हमें पता है कि छोटी-छोटी आठ समितियां और उससे भी छोटी, मतलब बड़ी-बड़ी आठ समितियां और छोटी-छोटी तेरह समितियां थी। समितियों के अध्यक्ष हमने याद किए हुए हैं। प्रारूप समिति जो थी उसको 29 अगस्त 1947 को बनाया गया था। याद रखना ये सबसे इंपॉर्टेंट समिति है। 29 अगस्त 1947 को भारतीय संविधान का प्रारूप तैयार करने के लिए डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की अध्यक्षता में एक समिति बनेगी जिसका नाम होगा प्रारूप समिति या ड्राफ्टिंग कमेटी, जिसे संविधान का प्रारूप तैयार करना था। तो इसके सातों सदस्य रटे हुए होने चाहिए, तो मैंने तो अपने हिसाब से रट रखे हैं। अंबेडकर, आयंगर, अयंगर, अय्यर, मुंशी, सादुल्ला, खेतान, ऐसे इस फॉर्मेट में। तो कौन कौन थे? अंबेडकर, आयंगर, अय्यर। थोड़ा स्पीड से बोल लिया करो, बार बार दो तीन बार दिमाग में सेट हो जाएगा। अंबेडकर, आयंगर, अय्यर, चलो तीन याद हो गए। बोलो एक बार, अंबेडकर, आयंगर, अय्यर। वैसे मन में जब भी आप इस वीडियो को देखें तो बोलना अंबेडकर, आयंगर, अय्यर, ऐसे क्रम से बोलना, अंबेडकर, आयंगर, अय्यर।
फिर बोलना मुंशी सादुल्ला माधव या मुंशी सादुल्ला खेतान, ऐसे याद कर सकते हो। तो देखो मुंशी सादुल्ला तक तो सिंपल है, फिर माधव राव की जगह बी एन मित्र बने तो म से माधव और म से मिश्र आएगा, तो माधव की जगह बाद में मिश्र आए। देखो माधव को हट, माधव हटे तो मिश्र आए और कृष्णामाचारी हटे तो डीपी खेतान आए। याद रख लेना। तो आप तो इन सात सदस्यों को याद रख लो, अंबेडकर, आयंगर, अय्यर, अंबेडकर, आयंगर, अय्यर, फिर मुंशी माधव और कृष्णामाचारी खेतान, याद रख लो मुंशी माधव, कृष्णामाचारी, सादुल्ला, ऐसे सात सदस्य हैं। एक बार बोल कर देखोगे तो बड़ी आसानी से याद हो जाएंगे, कोड वोड बनाने की जरूरत नहीं, मैंने बना रखा है, लेकिन इस टाइम पे क्या कोड बनाना छोटी छोटी बातों के लिए। आगे बढ़ते हैं। Bhartiya savidhan का जो प्रारूप है वो 1948 में प्रकाशित हुआ फरवरी में, पहली बात याद रखना। Bhartiya savidhan ने सभा की जो प्रारूप समिति थी उसने प्रारूप बना दिया और वो प्रारूप प्रकाशित कर दिया। कहाँ से प्रकाशित हुआ? देहरादून से प्रकाशित हुआ। याद रखना देहरादून से ये प्रकाशित हुआ। और ये भी याद रखना कि कौन सी भाषा में, तो इंग्लिश में प्रकाशित हुआ। प्रारूप समिति की कुल 141 बैठकें हुई, 114 दिन विचार किया गया था, 141 उल्टा है, 114 141, तो 114 दिन तक जो है वो कुल बैठकें हुई। जनता ने कितने दिन तक विचार किया? 114 दिन तक। लोगों के सुझाव, प्रस्ताव, शिकायतों के लिए 8 माह का समय दिया गया। और दूसरी बार इसका सुधार के बाद प्रारूप जो है वो 1948 के अक्टूबर में प्रकाशित हुआ। तो दो बार Savidhan का प्रारूप प्रकाशित होगा। पहली बार प्रकाशित हुआ और जनता के लिए खोल दिया कि भैया आपके विचार दे दो, इस पे कुछ देना है तो। वो विचार जब आ गए तो उनको इंक्लूड करते हुए दूसरी बार प्रकाशित हुआ और वो कब हुआ? अक्टूबर 1948 पे। और अब इसके बाद में होगा वाचन, इसको फाइनलाइज किया जाएगा, एक एक चीज पर लोगों की सहमति या जो संविधान सभा के सदस्य हैं वो सहमति देंगे। तो इसके वाचन की बात करते हैं तो इसमें कुल 3 वाचन होंगे। कितने वाचन होंगे? 3। समझ आ गई प्रोसेस क्या है, कितनी सरल प्रोसेस है Savidhan निर्माण की। सबसे पहले संविधान सभा बनेगी। संविधान सभा थोड़े थोड़े आठ आठ दस दस सदस्यों को मिला करके काम बांट देगी और उसी में एक काम मिलेगा सब प्रारूप समिति को कि भैया आप प्रारूप तैयार करो, लिखो उसको, ड्राफ्ट बनाओ उसका। तो प्रारूप समिति जो है वो 7 सदस्यों की होगी और वो एक प्रारूप तैयार करेगी। उस प्रारूप को फरवरी 1948 में, कब? फरवरी 1948 में प्रकाशित कर देगी, ये हमने तैयार किया, जनता अपने सुझाव दे या बाकी सदस्य भी अपने सुझाव दे। जनता ने अपने सुझाव दे दिए। उसके बाद 1948 के अक्टूबर महीने में फिर से इसको प्रकाशित किया गया दूसरी बार। और जब वो दूसरी बार प्रकाशित हुआ तो फिर आम जनता से की सहमति वाला कॉन्सेप्ट खत्म। अब जो सदस्य हैं वो उस पर वोटिंग कर करके एक एक प्रस्ताव को पारित करते जाएँगे। तो तीन बार वाचन हुआ। 1948 में 4 नवंबर से पाँच दिन तक चलेगा ये, और इसमें नौ बार चर्चा हुई, ये याद रख लेना। दूसरा वाचन जो है पंद्रह नवंबर को हुआ, जिसमें खंडवार चर्चा हुई एक एक बिंदु पर चर्चा होगी, और उसमें सात हजार छह सौ तिरपन संशोधन किए गए, ये याद रख लेना। और अंतिम वाचन जो है वो चौदह नवंबर 1949 को किया गया। तो तारीख शुरू की याद कर लो, कब तक चला भले याद मत रखो, चाहो तो वो भी याद कर लेना, लेकिन तीन वाचन कब कब, चार नवंबर, पंद्रह नवंबर, चौदह नवंबर, याद करो, चार नवंबर, पंद्रह नवंबर, चौदह नवंबर। तो पंद्रह के बाद चौदह आ रहा है तो साल चेंज कर लो, तो चार नवंबर नाइनटीन फोर्टी नाइन, फोर्टी एट, साल तो सबको सिंपली याद हो जाएगा, forty eight, forty eight, forty nine, ऐसे करना है, forty eight, forty eight, forty nine, चार नवंबर, पंद्रह नवंबर, चौदह नवंबर, हो गया याद। अंबेडकर ने जब प्रस्ताव रखा तो उसका एक नाम था, वो नाम क्या था? The constitution as settled by the assembly be passed. Finally जब ये पारित हुआ ना पूरा संविधान, तो उसका नाम क्या था? The constitution as settled by the assembly be passed. याद रख लेना ये पॉइंट। आगे बढ़ते हैं। इसे 26 नवंबर 1949 को पारित कर दिया गया। हमें पता है ना, अंतिम वाचन 14 नवंबर 1949 को बुलाया गया और जब वाचन पूरा हो गया तो 26 नवंबर को हमने इसको पूरी तरह पारित कर दिया। 26 नवंबर 49 वो तारीख है जब अंतिम रूप से संविधान पारित हो जाएगा। तो क्योंकि संविधान सभा में शुरू में 389 सदस्य थे, पाकिस्तान अलग हो गया तो 299 बचे। संविधान जब तैयार हुआ 284 सदस्य बचे जिन्होंने इस पर हस्ताक्षर किए। संविधान के पिता हमने भीमराव अंबेडकर को कहा, या आधुनिक मनु की संज्ञा भी हमने उन्हीं को दी। 26 जनवरी उन्नीस सौ उनपचास, सॉरी उनपचास नहीं, 26 जनवरी 1950 को इसको फाइनली पूरी तरह पारित कर दिया, लेकिन इसके कुछ हिस्से को 26 नवंबर 1949 को ही पारित कर दिया। अब रीजन आपको याद है कि उन्नीस सौ उनतीस तीस में जब हमने रावी नदी के किनारे झंडा फहराया था तो उसकी याद में जनवरी तक रोका गया था। 26 जनवरी उन्नीस सौ पचास, उनपचास को, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास को 15 अनुच्छेद जो है वो लागू कर दिए गए थे। तारीख याद रखना, 26 नवंबर 1949 को 15 अनुच्छेद लागू किए थे। कौन-कौन से? नागरिकता के अनुच्छेद, भारत के राष्ट्रपति के अनुच्छेद और चुनाव के अनुच्छेद और संविधान के नाम वाले अनुच्छेद। पाँच, छह, सात, आठ, नौ, ये पाँच अनुच्छेद नागरिकता के हैं, क्योंकि हमें डिसाइड करना है कि कौन भारत का नागरिक है। 60 भारत के राष्ट्रपति वाला, 324 चुनाव वाला, ये जो अन्य उपबंध करने वाले आर्टिकल्स थे तो बाकी के भले याद मत करो। तीन सौ साठ, छाछठ, सॉरी, तीन सौ छाछठ, सड़सठ, बहत्तर, अस्सी, बयासी, अठासी, बान, इक्यानवे, बानवे, तिरानवे याद कर लेना। 26 जनवरी को अंततः भारत का संविधान पूरी तरह लागू हुआ और भारत एक गणतंत्र बन गया, ये हमें पता है। आगे बढ़ते हैं।
जो हमारी संविधान सभा है, संविधान सभा में कहाँ कहाँ से कितने कितने सदस्य लिए गए, हमने टोटल तो याद कर लिया कि 299 सदस्य थे, जिसमें से दो सौ उनतीस प्रांतों से और सत्तर देसी रियासतों से थे। तो जो प्रांतों से थे उस किस किस प्रांत से कितने थे, तो उत्तर प्रदेश से सबसे ज्यादा थे 55 सदस्य और एमपी से 17 सदस्य थे। एमपी का उस समय नाम एमपी नहीं था, सीपी एंड बरार था। हमारे जो राज्य की देशी रियासतें थी, भोपाल से एक सदस्य, इंदौर से एक सदस्य, ग्वालियर से चार और सबसे ज्यादा मैसूर रियासत से सात का चयन इसके लिए हुआ था, ये याद रख लेना। कुछ प्रमुख नेता कहाँ कहाँ से चुने गए थे ये भी याद कर लेते हैं। तो जो प्रमुख नेता है वो वल्लभ भाई पटेल जो है वो महाराष्ट्र से चुने गए थे, अंबेडकर जो है वो भी महाराष्ट्र से चुने गए थे, जवाहरलाल नेहरू संयुक्त प्रांत से, राजेंद्र प्रसाद बिहार से चुने गए थे। चार बड़े नेता याद कर लो कि वल्लभ भाई पटेल जो है वो महाराष्ट्र से, अंबेडकर वो भी महाराष्ट्र से, जवाहरलाल नेहरू संयुक्त प्रांत से, राजेंद्र प्रसाद बिहार से, ये हमें याद करना है। मध्य भारत से विनायक, विनायक सीताराम जो है ये विनायक सीताराम सरवटे चुने गए, ये हमें याद करना है। भोपाल से लाल सिंह चुने गए, राजकुमारी अमृता कौर भगवंत राव मंडलोई मध्य प्रांत से चुने गए। तो ये जो भारत की संविधान सभा में मध्य प्रदेश से सदस्य गए थे ना, ये अलग से याद कर रहे हैं हम कि ये चार तो हमने अलग अलग राज्यों से याद कर लिए। विनायक सीताराम सरवटे जो हैं वो मध्य प्रांत से थे, ये याद कर लिया। मध्य भारत से थे राजकुमारी अमृता कौर, भगवंत राव मंडलोई जो थे वो मध्य प्रांत से थे। तो ऐसे हमें याद कर लेना है। नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। संविधान सभा के कुछ फैक्ट याद कर लेते हैं। जैसे संविधान बनाने में उसने कितना समय लगाया, दो वर्ष ग्यारह माह अट्ठारह दिन का, दो वर्ष ग्यारह माह अट्ठारह दिन का समय लगाया। संविधान निर्माण में लगभग चौंसठ लाख रुपए खर्च किया गया। संविधान का जो मूल था वो इंग्लिश भाषा में लिखा गया था। किसने, आ, कौन सी भाषा में? इंग्लिश भाषा में लिखा गया था। किसने लिखा था? तो शांति निकेतन के टीचर्स और स्टूडेंट द्वारा लिखा गया था। पेंटर कौन थे? उसमें बहुत सारी पेंटिंग्स बनी हुई थी, उसके पेंटर थे नंदलाल बोस और राम मनोहर सिन्हा जो जबलपुर के थे। तो ये नाम याद कर लेना। संविधान सभा में जो पेंटिंग की गई उस वो संविधान सभा के द्वारा बनाई गई प्रति में वो किसने की? नंदलाल बोस और राम मनोहर ने की। इसके लेखक कौन थे? प्रेम बिहारी नारायण रायजादा, जिन्होंने इंग्लिश में इसको लिखा, याद रखना। आगे बढ़ते हैं। प्रकाशन हमने पढ़ लिया, देहरादून से दो बार हुआ, पहली बार फरवरी 1948, दूसरी बार अक्टूबर 1948। हिंदी में अनुवाद किसने किया? बसंत बसंत कृष्ण वैद्य ने किया। किसने किया? बी के वैद्य, ऐसे याद कर लो।
संविधान की मोहर क्या थी? हाथी का निशान, याद है हमें। प्रमुख परोपकार कौन थे? एल एन मुखर्जी थे। संविधान सभा का सचिव कौन था? एम अयंगर थे। एम अयंगर को संविधान सभा का सचिव बनाया गया था। मोहम्मद अली जिन्ना और महात्मा गांधी दो ऐसे महत्वपूर्ण सदस्य थे जो उस समय की राजनीति की बागडोर अपने हाथ में रखते थे, लेकिन संविधान सभा के सदस्य दोनों ही नहीं थे। ना तो मोहम्मद अली जिन्ना कभी संविधान सभा के सदस्य बने, ना महात्मा गांधी इसके कभी सदस्य रहे। तो ये दोनों पॉइंट्स हमें याद रखना है। संविधान सभा से रिलेटेड कुछ कोटेशंस भी हैं तो वो भी हम याद कर लेते हैं। संविधान सभा ही एकमात्र संयंत्र है जो आत्मनिर्णय के सिद्धांत के साथ संगत है। ये जो कोटेशन है ये वेंकट रमैया का है, एम वेंकट रमैया, याद रखना। किसने संविधान सभा को एक संयंत्र की उपाधि दी थी? एम वेंकट रमैया ने दी थी, याद रखना। संविधान सभा मात्र हामी भरने की इकाई नहीं है, ये बी आर अंबेडकर ने कहा था, क्योंकि बी आर अंबेडकर उस पर बहस करते थे, हर एक बात पर अपना पक्ष रखते थे और सब लोगों को कहते थे कि अपना पक्ष रखो, केवल हाँ मत करो, अपने अपने पक्ष रखो, तब जाके हम अच्छा संविधान बना पाएंगे। इसलिए इन्होंने एक कोटेशन बोला कि ये केवल हामी भरने का साधन नहीं है, हाँ हाँ मत कीजिए, अपने पक्ष रखिए, अपना अपने विचार रखिए। तो संविधान सभा को हामी भरने का साधन नहीं माना किसने, या इकाई नहीं है, ऐसा किसने कहा? बी आर अंबेडकर ने कहा। संविधान सभा ही कांग्रेस और कांग्रेस ही संविधान सभा, ऐसा आइवर जेनिंग्स एक आलोचक है, इन्होंने कहा संविधान सभा ही कांग्रेस और कांग्रेस ही संविधान सभा, ऐसा किसने कहा? आइवर जेनिंग्स ने। संविधान सभा सारे भारत की लघु झांकी प्रस्तुत करती है, ग्रेनविल ऑस्टिन ने कहा था। किसने कहा? एक अच्छे संविधानविद हैं ग्रेनविल ऑस्टिन, इन्होंने कहा। जनमत का कोई भी ऐसा वर्ण नहीं जिसमें संविधान सभा का प्रतिनिधित्व प्राप्त ना हो। ये कह रहे हैं के संथानम। के संथानम क्या कह रहे हैं कि संविधान सभा में ऐसा कोई भी वर्ग नहीं है, ऐसी कोई जाति नहीं है जिसका प्रतिनिधित्व ना हो, वो सब लोग सारे प्रतिनिधित्व जो है वो संविधान सभा में है, ऐसा कोटेशन के संथानम का है। संविधान सभा, संविधान एक पवित्र दस्तावेज है, बी आर अंबेडकर ने कहा था। संवैधानिक उपचारों के अधिकार को संविधान की आत्मा और हृदय बी आर अंबेडकर ने कहा है, तो आगे की बात है। यदि कोई संविधान जनमानस की आकांक्षाओं के अनुरूप नहीं है तो वह खोखला है, ऐसा पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा था। संविधान सभा को वकीलों का स्वर्ग या संविधान को वकीलों का स्वर्ग बी आर अंबेडकर ने कहा है। हार्ट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन आर्टिकल 32 को कहा जाता है बी आर अंबेडकर द्वारा। देखो दो बातें हैं, संविधान का हृदय कौन है? प्रस्तावना। सामान्य रूप से पूछे कि संविधान का हृदय किसे कहा जाता है, हार्ट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन प्रस्तावना को। बी आर अंबेडकर ने किसे भारतीय संविधान का हृदय कहा है या हार्ट कहा है, तो आंसर होगा आर्टिकल 32।
संविधान की आत्मा प्रस्तावना को कहते हैं। सामाजिक क्रांति और समाज, समाजवाद का दस्तावेज किसने कहा संविधान को? ग्रेनविल ऑस्टिन ने कहा। तो हमने ऐसे कुछ पॉइंट्स पढ़े। अब देखिए विश्व, हमारा जो संविधान बना उसमें विश्व के देशों से कुछ कुछ स्रोत हमने लिए हैं, वो स्रोत पर फोकस कर लेते हैं। ब्रिटेन से संसदीय शासन व्यवस्था आई, सबको पता है, वहाँ की संसद हमारे यहाँ काम करने लगी थी, हमारे यहाँ नियम बनाती थी, तो सेम पैटर्न हमारे यहाँ फॉलो किया, संसदीय शासन व्यवस्था आ गई। उन्होंने ही विधि बनाते सिखाई, क्योंकि कानून उन्नीस सौ बहत्तर, सॉरी सत्रह सौ बहत्तर से हमारे यहाँ लागू कर करके हमको सिखा दिया कैसे विधि बनानी है। तो संसद ने बना दी विधि और नागरिकों के लिए एकल नागरिकता कर दी, मंत्रिमंडलीय व्यवस्था बना दी, द्विसदनात्मक व्यवस्था बना दी और राष्ट्रपति का पद ब्रिटेन के क्राउन जैसा हमारे देश में बनाया गया। तो ये छह विशेषता हमने कहाँ से ली? ब्रिटेन से ली। अमेरिका से हमने क्या क्या लिया? तो अमेरिका के बहुत अधिकार है ना, पूरे विश्व पे अधिकार जताते रहता है, तो मूल अधिकार कहाँ से लेंगे हम? अमेरिका से लेंगे। न्यायपालिका की स्वतंत्रता कहाँ से लेंगे हम? अमेरिका से। देखो ऐसा है कि तीन अलग अलग बातें फेमस हैं। अगर अमेरिका में सर्वोच्च कोई है तो वो है न्यायालय, ब्रिटेन में सर्वोच्च कोई है तो वो है संसद, और भारत में सर्वोच्च कोई है तो वो है संविधान। देखो ब्रिटेन की संसद के बारे में कहा जाता है कि वो आदमी को पुरुष और सॉरी पुरुष को महिला और महिला को पुरुष के अलावा बाकी सब कुछ कर सकती है, इतनी स्ट्रांग है। तो ब्रिटेन में प्रमुख कौन हुआ? संसद। यूएसए में न्यायालय और भारत में संविधान, याद रखना। तो अमेरिका से हमने मूल अधिकार ले लिए क्योंकि वो अधिकार जताता रहता है। न्यायपालिका ले ली क्योंकि उसकी सबसे स्ट्रांग थी। न्यायिक पुनरावलोकन न्यायालय से संबंधित ही बात है। राष्ट्रपति का महाभियोग हमने इसी से लिया। सर्वोच्च न्यायालय और हाई कोर्ट के न्यायाधीशों के पद को हटाने की जो प्रोसेस है वो भी यहीं से ली गई और उपराष्ट्रपति का पद भी यहीं से लिया गया। तो ब्रिटेन और अमेरिका से ज़्यादा ज़्यादा चीज़ें ली गई, ये याद रखना है। और आगे बढ़ते हैं। आयरलैंड से हमने नीति निर्देशक सिद्धांत ले लिए, डीपीएसपी, राष्ट्रपति के निर्वाचन की पद्धति ले ली, राज्यसभा के सदस्यों का नामांकन ले लिया और कलेक्टर का पद ले लिया। देखिए कलेक्टर का पद वैसे तो कहीं और से आया था, लेकिन हमने जो कलेक्टर के स्वरूप को लिया वो आयरलैंड आयरलैंड के संविधान से लिया है। ऑस्ट्रेलिया से हमने समवर्ती सूची ले ली। देखो अब सूची है तो सूची अगर हम चार लोग बैठे हैं और कोई लेकर के आता है तो ट्रे में रख के लेके आता है, तो ट्रे में क्या लिया है? समवर्ती सूची लिया है। संयुक्त बैठक की व्यवस्था भी हमने इस ट्रे में करवा दी। कनाडा, कनाडा का से क्या लिया? संघीय व्यवस्था। क्या लिया? हमारी जो संघीय व्यवस्था है वो नाड़े से बंधी हुई है। संघीय व्यवस्था कैसी होती है? ऐसी जब छोटी छोटी इकाइयों को एक साथ बांध दिया जाए तो संघीय बन जाता है। तो ये जो आस पास बाहर से बांधा जा रहा है ये नाड़ा नाड़े से बांधा जा रहा है, तो कनाडा से हमने संघीय व्यवस्था ले ली। अवशिष्ट सूची भी ले ली हमने।
अब आजकल नाड़े की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि सब लोग हुक वाला पैंट पहनते हैं, सब नाड़े की अब तो अवशिष्ट चीज़ बन गई ना वो, अब नाड़ा एक अवशिष्ट व्यवस्था बन गई। मैं कनाडा को नाड़ा बोल रहा हूँ। राज्यपालों की नियुक्ति ये भी हमने वहीं से ली, और उच्चतम न्यायालय का परामर्श ये भी हमने कनाडा से लिया। जर्मनी से हमने क्या लिया? आपात उपबंध। देखो जमेगा नहीं तो आपातकाल लगा देंगे, देश की सरकार को अगर नहीं जम रहा है कि जम ही नहीं रही है व्यवस्था है, व्यवस्था नहीं कर पा रही, जम नहीं रहा है, तो जमेगा नहीं तो आपातकाल लगा लेंगे। तो आपातकाल कहाँ से लिया? जर्मनी से। आपातकाल के समय मूल अधिकारों का हनन कहाँ से लिया? वहां से लिया। रूस, रूस को हम रूम पढ़ लो, रूम में क्या है? मूल अधिकार है। रूम में क्या है? सॉरी, मूल कर्तव्य है। तो मूल कर्तव्य कहाँ है? रूम में। जब तक आप रूम में हैं तब तक आपके सारे कर्तव्य जीवित हैं। याद रखना, मूल कर्तव्य हमारे कहाँ से लिए गए हैं? रूम में से लिए गए। पंचवर्षीय योजनाएं हमने कहाँ से ली? रूस से ली। आगे बढ़ते हैं, दक्षिण अफ्रीका। मान लो आपने एक सब्जी बनाई और वो फीकी रह गई, तो जो फीका रह गया तो उसमें संशोधन करेंगे बाद में हम नमक डाल करके। तो संशोधन कहाँ से लिए? अफ्रीका से लिए, फ्रीका से, याद रख लेना। जापान से हमने क्या लिया? जापान बनाने, पान बनाने की एक विधि होती है ना, पहले पत्ता लो, फिर कत्था घिसो, फिर उसमें सुपारी डालो, फिर फलाना डालो, ऐसे तो एक विधि है जापान पान बनाने की। तो जापान से विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया को ले लिया हमने। इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट तिथियां याद कर लेना। कैबिनेट मिशन कब आया था? 24 मार्च 1946 को आया था। हमारा संविधान सभा, संविधान सभा का गठन कब हुआ? संविधान सभा का गठन 9 दिसंबर 1946 को हुआ। उद्देश्य प्रस्ताव कब रखा? 13 दिसंबर 1946 को रखा। प्रारूप समिति का गठन 29 अगस्त 1947 को हुआ। 24 जनवरी को संविधान सभा की अंतिम बैठक हुई और 24 जनवरी को ही राष्ट्रगान और राष्ट्रगीत को अपना लिया गया, क्योंकि अंतिम बैठक अभी नहीं अपनाएंगे तो फिर कब अपनाएंगे। 22 जुलाई को राष्ट्रध्वज को अपना लिया गया है। 11 जनवरी को उद्देश्य प्रस्ताव पारित कर दिया गया है और 3 जून 1947 को माउंटबेटन योजना को स्वीकार कर लिया गया। इस माउंटबेटन योजना से ही पाकिस्तान और भारत की संविधान सभाएं अलग-अलग हुई थी, याद रखना। विश्व का सबसे बड़ा संविधान बनकर तैयार हो गया। इतनी बड़ी संविधान सभा ने बहुत मेहनत करके विश्व का सबसे बड़ा संविधान बना दिया, जिसमें 22 भाग, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और 8 अनुसूचियां थी। लगभग 1.5 लाख शब्द थे। तो विश्व का सबसे बड़ा संविधान जो है, संविधान जो है वो भारत का हो गया। सबसे छोटा संविधान जो है वो अमेरिका का हो गया। शब्दों की सीमा के आधार पर देखा जाए तो विश्व का सबसे बड़ा संविधान भारत का हो गया और सबसे छोटा जो है मोरक्को, मोनाको का हो गया। कहाँ का हो गया? मोनाको का, याद रख लेना। तो भारत का जो संविधान है वो 22 भाग, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और 8 अनुसूची वाला है, लेकिन वर्तमान में इनकी संख्या जो है वो बढ़ चुकी है। वर्तमान में 25 भाग हैं, चार सौ पैंसठ अनुच्छेद हैं और 12 अनुसूची हैं। लेकिन परीक्षा में अगर आपसे पूछा जाए तो आप यही आंसर करेंगे कि अभी भी 22 भाग हैं, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद हैं और 12 अनुसूचियां ही हैं, क्योंकि संविधान के जो अनुच्छेद हैं या अनुसूचियां हैं वो नंबरिंग से जोड़ी गई, तो जो नंबरिंग से जोड़ी गया तो संख्या संख्या बढ़ गया। देखिए अनुसूची आठ से बारह हम लिख रहे हैं, क्यों? क्योंकि नौवीं अनुसूची जोड़ी, दसवीं जोड़ी, बारहवीं जोड़ी, ग्यारहवीं जोड़ी, बारहवीं जोड़ी, लेकिन अनुच्छेद क्या किए गए, चौदह क, पंद्रह क, ऐसे जोड़े गए, इसलिए इनको याद नहीं करना है। टोटल तीन सौ पंचानवे ही दर्शाएंगे हम। और आगे बढ़ते हैं, हमारी जो अनुसूचियां हैं वो हमने कोड बनाकर आपको याद करा रखी है। ये खैर हमारे संविधान में अब सिलेबस में है नहीं, लेकिन मैं फिर भी आपको फटाफट बता देता हूँ। एक कोड बना लिया हमने, सव्वेशरा, क्या कोड है? सव्वेशरा अजसु भाभूदपन। क्या कोड है? सव्वेशरा अजसु भाबूदपन। क्या है कोड? सव्वेशरा अजसु भाबूदपन, याद रख लेना। तो सव्वेशरा अजसु भाबूदपन याद रखोगे तो ये पूरा याद हो जाएगा। स से संघ और उसका राज्य क्षेत्र, वे से वेतन, स से शपथ, वे आगे बढ़ेंगे। राज्यसभा के सदस्यों का राज्यसभा में प्रतिनि-, प्रतिनिधित्व, अनुसूचित क्षेत्र, जनजाति क्षेत्र, उसके बाद सूचियां, भाषा, भूमि सुधार, दल बदल, पंचायतों के कार्य और नगर निकाय के कार्य। ऐसे टू कुल मिला के हमें जो बारह का नाम याद करने हैं वो कोड बना के कर लिया हमने। कोड है सवेशरा अजसु भाभूदपन। याद रखना, न से नगर निकाय के कार्य, प से पंचायत के कार्य, द से दल बदल, भूमि सुधार और भाषा, सूचियां, जनजाति क्षेत्र, अनुसूचित क्षेत्र, र से राज्यसभा में विभिन्न राज्यों का प्रतिनिधित्व, श से शपथ, व से वेतन और संघ का क्षेत्र। ये हमने अनुसूचियां याद कर ली। आगे बढ़ते हैं, हमारे जो अनुसूचियां थी वो शुरुआत में आठ थी, बाद में बारह हो गई। तो कैसे हो गई? चार बड़ी कब कब? प्रथम संविधान संशोधन 1951 से पहली अनुसूची जोड़ी, सॉरी नौवीं अनुसूची जोड़ी गई। याद रख लेना, नौवीं अनुसूची कब जोड़ी? 1951 में पहले संविधान संशोधन से। बावनवें संविधान संशोधन से 1985 में हमने दसवीं अनुसूची जोड़ी जो दल बदल से संबंधित है। तिहत्तरवें संविधान संशोधन 92 और चौहत्तरवें संविधान संशोधन 92 से ग्यारहवीं और बारहवीं अनुसूची जोड़ी गई। तो इस प्रकार हमारा जो संविधान था उसमें बारह अनुसूची हो गई। अब विश्व में जो दुनिया के संविधान है उनके भी कुछ नाम हैं। तो जर्मनी में संविधान को वाइमर कहा जाता है, आयरलैंड में ल्यूसे ल्यूरेट्सना हिरन कहा जाता है, कनाडा में सॉरी पाकिस्तान में इसको क्या कहा जाता है? दस्तूर पाकिस्तान कहा जाता है। क्या कहा जाता है? दस्तूर पाकिस्तान। श्रीलंका में सोलबरी संविधान कहा जाता है, जापान में शोवा संविधान कहा जाता है और भारत में भारत का संविधान कहा जाता है। तो ये विश्व के कुछ देशों के नाम थे। तो हमने दो टॉपिक कवर कर लिए। पहला हमारा टॉपिक था 1919 और 1935 का अधिनियम और दूसरा टॉपिक हमारा था संविधान सभा। अब हम चाहें तो संविधान सभा के आगे भाग एक और भाग दो पढ़ सकते हैं, लेकिन मैं आपको वो नहीं पढ़ाने वाला हूँ क्योंकि हमारे सिलेबस में अवेलेबल नहीं है। हो सकता है कि उससे कुछ काम की बातें हों, लेकिन क्योंकि इतना आप लोग पढ़े लिखे हैं, छोटा मोटा अगर कोई फैक्ट आएगा तो आप कर लेंगे, इसलिए अब उनको नहीं छेड़ना है। एग्जाम के टाइम पे उसी विषय पर फोकस किया जाए जो हमारे काम का है। तो आइए मौलिक अधिकार पर फोकस करते हैं।
भाग तीन पे आ जाइए सीधे, मौलिक अधिकार हैं इसमें। हमें इसमें मूल रूप से सारे आर्टिकल्स याद करने और उसके अंदर की जो बातें हैं वो जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है वो याद करनी है। मैं फटाफट जल्दी जल्दी आपको ये आर्टिकल्स याद कराता हूँ। याद है ना सबको, भाग तीन में मौलिक अधिकार है तो याद कैसे करेंगे कि तीन में मौलिक है तो देखो मौलिक कितने शब्द का है, मौलिक में कितने शब्द हैं, तीन, तो भाग तीन में है ये। कहाँ से कहाँ तक, आर्टिकल बारह से लेकर आर्टिकल पैंतीस से। देखो मौलिक अधिकार नहीं होते तो आदमी की क्या हो जाती है, बारह बज जाती है, है ना। इससे बारह से शुरू होते हैं और पैंतीस तक हो जाते हैं। मतलब आदमी कोई भी तीन पाँच नहीं करता है किसी और के मौलिक अधिकारों के लिए, तो आदमी के पास मौलिक अधिकार ना हो तो बारह बज जाती है, और कोई भी तीन पाँच नहीं करता है तो पैंतीस, तीन पाँच तक फैले हुए हैं ये। अब हम एक एक आर्टिकल्स पे फोकस करते हैं कि पहले मौलिक अधिकार क्या होते हैं, थोड़ा परिभाषिक रूप में समझें कि मौलिक अधिकार वो अधिकार हैं जो मौलिक हैं। मौलिक क्या है, मौलिक शब्द का क्या अर्थ हुआ, जो मानव के मौलिक विकास, मौलिक रूप से बौद्धिक, आध्यात्मिक, शारीरिक, मानसिक, इनके विकास के लिए जरूरी हैं, इनको हम मौलिक कहेंगे, इसलिए इसे मौलिक कहा गया। या दूसरे तरीके से यूं कह सकते हैं कि जो मौलिक विधि, मूल विधि, मूल विधि क्या होती है देश की, मूल, मूल विधि देश की होती है संविधान। और भी देश में विधियां हैं, जैसे आईपीसी है, जैसे सीआरपीसी है, जैसे पर्यावरण संरक्षण अधिनियम है, जैसे IT act है, बहुत सारी विधियां हैं, बहुत सारे कानून हैं, लेकिन मूल विधि क्या है, संविधान। तो मूल विधि में जिन अधिकारों का वर्णन है उस कारण से उनको मौलिक अधिकार कहा जाता है। ये हम याद रखेंगे कि मनुष्य के जो अधिकार हैं वो चार प्रकार के होते हैं। वैसे एक प्रकार एडिशनल है इसमें, तो पांच प्रकार हो गया। प्राकृतिक अधिकार, वो जो प्रकृति ने हमको दिए हैं वो प्राकृतिक अधिकार होते हैं। मानव अधिकार तो मानव होने के नाते मानव को जो प्राप्त होते हैं वो अधिकार मानव अधिकार हो जाते हैं। मूल अधिकार वो जो संविधान या मूल विधि के द्वारा मनुष्य को प्रदान किए जाएं वो मूल अधिकार होते हैं, या मूलभूत विकास के लिए जो जरूरी हो वो मूल अधिकार। संवैधानिक अधिकार तो हमारे देश में संवैधानिक अधिकार और मूल अधिकार दोनों एक ही हैं, तो जो संविधान द्वारा दिए जाएं वो संवैधानिक अधिकार है, तो ये दोनों तो हमारे देश में एक ही हो गए। विधिक अधिकार जो किसी कानून के माध्यम से हमको दिए जाएं, जैसे अगर कोई कानून बना दिया जाता है, जैसे मनरेगा, मनरेगा में क्या प्रावधान है कि कोई भी व्यक्ति को रोजगार दिया जाएगा उस अधिनियम, जैसे खाद्य सुरक्षा अधिनियम, तो आपको 35 किलो तक अनाज प्राप्त करने का अधिकार है। तो ये जो कानून है, ये जो बात है, ये विधिक अधिकार हो जाते हैं। मुझे यकीन है आप लोग बेसिक डिफरेंस समझ गए होंगे। हमें पता है मौलिक अधिकार कितने थे मूल संविधान में, हमें पता है मूल संविधान में सात मौलिक अधिकार थे। वर्तमान में कितने हैं, तो वर्तमान में जो अधिकारों की संख्या है वो कितनी है, छः है। तो मूल अधिकार सात कौन कौन से थे, समानता, स्वतंत्रता, शोषण, तीन स है, याद रख लेना, समानता, स्वतंत्रता, शोषण, तीन स ऐसे दिमाग में सेट किया करो तो आगे पीछे नहीं होंगे।
धार्मिक, सांस्कृतिक और संवैधानिक, याद रखना धार्मिक, सांस्कृतिक और संवैधानिक, तो ऐसे तीन तीन करके हमने दो पार्ट में अपने दिमाग में सेट करना है। ये जो संपत्ति का अधिकार है ये सातवां मौलिक अधिकार था जो चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 से हटा लिया गया। याद कीजिए चौवालीसवें संविधान संशोधन। अब देखो याद नहीं रहता, कभी-कभी कंफ्यूज करते हैं कि बयालीस है कि चौवालीस है, तो आप लिख कर देख लो ना। संपत्ति, संपत्ति का अधिकार तो कितने शब्द आ रहे हैं, चार आ रहे हैं, तो चार, मतलब वैसे भी संपत्ति चोरी हो जाती है ना, तो चोरी चोरी को चार चार लिख दूं मैं तो चार चार में चौवालीसवें संविधान संशोधन से संपत्ति का अधिकार हटा लिया गया। अब हमारे पास छह मौलिक अधिकार बचे हैं। तो ये कौन कौन से आर्टिकल से कहाँ कहाँ तक हैं वो याद कर लेते हैं। बेसिक याद करें तो चौदह से अट्ठारह, उन्नीस से बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस से अट्ठाईस याद कर लिया हमने। संवैधानिक उपचारों का अधिकार बत्तीस, उनतीस और तीस। ये चाहें तो याद कर ले, मैं एक एक आर्टिकल सभी आपको याद करा ही रहा हूँ, याद कर ही लेते हैं, उस पर एक एक पे चलते हैं। इससे पहले थोड़ी सी इसकी विशेषताएं समझ लेते हैं, क्योंकि एक आध प्रश्न इनमें से भी आ जाता है कि मौलिक अधिकार के रिलेटेड कहाँ से स्टोरी शुरू होती है। तो देखो, मौलिक अधिकार का विचार इस दुनिया को देता है कौन सा देश? इंग्लैंड। इंग्लैंड ऐसा देश है जिसका एक जमाने में पूरी दुनिया में कब्जा था, उसी ने दुनिया को अधिकार दिए। तो मौलिक अधिकारों का विचार कहाँ से आया? इंग्लैंड से। और इंग्लैंड में 1215 में जो मैग्ना कार्टा हुआ था या मैग्ना कार्टा की घटना हुई थी, वहाँ के राजा ने सामंतों को जो अधिकार दिए थे, उसी से मौलिक अधिकारों की शुरुआत होती है। अधिकारों का घोषणा पत्र कहा जाता है मैग्ना कार्टा को। इंग्लैंड के राजा किंग जॉन ने 1215 में सामंतों के दबाव में इसको जारी किया था और नागरिक अधिकारों से संबंधित विश्व का पहला घोषणा पत्र था। ये तीन छोटी-छोटी सी बातों में हमें याद हो जाएगा। इस सत्रहवीं शताब्दी में जॉन लॉक द्वारा प्राकृतिक अधिकारी को व्याख्या की गई है। ये भी यूरोप के ही हैं, तो आप चाहो तो इसे याद रखो, चाहो तो याद मत रखो। आगे बात करते हैं, सत्रह सौ छिहत्तर में अमेरिकी स्वतंत्रता में घोषणा के घोषणा पत्र में अधिकारों का वर्णन था। तो पहली बार में संवैधानिक रूप से अधिकारों को किसी ने दिया तो वो अमेरिका है। तो दो बातें हो गई, विश्व में अधिकारों को पहली बार किसने दिया? इंग्लैंड ने। लेकिन क्योंकि वो राजा के द्वारा थे तो संवैधानिक रूप से सत्रह सौ छिहत्तर में अधिकारों के स्वतः रूप में जो है अमेरिका ने इसको दिया। सत्रह सौ उन्नबे में मानव अधिकारों में के फ्रांसीसी घोषणा पत्र में भी इनका वर्णन था, जो और ज़्यादा विस्तृत थे। स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व ऐसे मूल सिद्धांतों का वर्णन था। यूनाइटेड नेशन ने 1948 में यूएनओ में सार्वभौमिक अधिकारों की घोषणा की और प्राकृतिक अधिकारों की मान्यता दे दी। इसलिए हम 10 दिसंबर 1948 को क्या मनाते हैं, से क्या मनाते हैं? मानव अधिकार दिवस मनाते हैं, क्योंकि यूनाइटेड नेशन द्वारा मानव अधिकार विश्व में सभी देशों को दिए गए हैं।
ये तो इसकी बेसिक शुरुआत थी। भारत में ये बात कहाँ से आती है, भारत में मूल अधिकार कहाँ से जन्मे? तो देखो, भारत में मूल अधिकारों की जो मांग है उनको हम पांच छह चरणों में समझते हैं कि पहली बार बाल गंगाधर तिलक जो थे उन्होंने जब स्वराज विधेयक रखा था उससे इसकी शुरुआत होती है। वाक की स्वतंत्रता, निजता का अधिकार और मानव अधिकारों की मांग की गई थी अठारह सौ पंचानवे में स्वराज विधेयक जो कि तिलक द्वारा रखा गया था। फिर से समझते हैं, मानव अधिकार की पहली बार इस भारत में अगर किसी व्यक्ति ने बात की तो अठारह सौ पंचानवे में स्वराज विधेयक के माध्यम से तिलक ने बात की थी और उसमें क्या-क्या मांगे थी कि हमें स्वतंत्रता चाहिए बोलने की, हमें निजता का अधिकार चाहिए और मानव अधिकार चाहिए, ये तीन बातें उसमें कही गई थी। 1928 में नेहरू रिपोर्ट प्रकाशित होती है और उसमें सार्वभौमिक मताधिकार के साथ मौलिक अधिकारों की बात की जाती है। तो दूसरी बार जो लिखित रूप में इसकी बात की वो मोतीलाल नेहरू ने जब नेहरू रिपोर्ट प्रकाशित की या नेहरू रिपोर्ट बनाई तो उसमें मताधिकार के साथ साथ मानव अधिकार का वर्णन था। 1931 में सरदार पटेल की अध्यक्षता में कांग्रेस के कराची अधिवेशन में मौलिक अधिकारों की मांग की गई। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, मौलिक अधिकारों की मांग कांग्रेस द्वारा कब की गई थी? 1971 में कराची अधिवेशन में। 1948 को ये जब यूनाइटेड नेशन की सभा ने दे दिए तो हमें भी फिर अपने संविधान में शामिल करने ही थे, हमने कर भी लिए। आगे बढ़ते हैं, मौलिक अधिकारों का स्रोत। तो देखिए, हमें वैसे तो याद है कि मौलिक अधिकार का स्रोत अमेरिका है, लेकिन कुछ मौलिक अधिकारों के स्रोत भिन्न भी हैं। जैसे मौलिक अधिकारों का विचार अमेरिका से लिया गया है, ये ओवरऑल मौलिक अधिकारों का विचार है, लेकिन कुछ छोटी-छोटी बातें हमने दूसरे देशों से लिए, जैसे समता का अधिकार फ्रांस के स्वतंत्रता समान समता और बंधुत्व के आदर्श से लिया गया है। विधि के समक्ष समता जो है वो ब्रिटेन से लिए, जबकि विधि का समान संरक्षण अमेरिका से लिया है। दो अलग-अलग बातें हो गई। आर्टिकल 14 में ये दोनों कॉन्सेप्ट है, विधि के समक्ष समता और विधि का समान संरक्षण। तो विधि के समक्ष समता ब्रिटेन से, जबकि विधियों का समान संरक्षण कहाँ से? अमेरिका से। विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया हमने कहाँ से ली? जापान से ली। आपातकाल में मूल अधिकारों का स्थगन ये जर्मनी से लिया। व्यापार, वाणिज्य और समागम की स्वतंत्रता ऑस्ट्रेलिया से ली। देखो हम किस चीज का व्यापार करते हैं, ट्रे का व्यापार कर लो। परम, परमाधिकार या जो अपनी विशेषाधिकार रीट्स हैं वो भी हमने ब्रिटेन से ली है। तो ऐसे अलग-अलग उसमें कुछ चीजें हैं जो हमने पढ़ ली, याद रखना, छोटी-छोटी सी बातें हैं। आगे बढ़ते हैं, मूल अधिकार से संबंधित कुछ छोटे-छोटे से फैक्ट्स हैं वो भी याद रख लेते हैं। मूल अधिकारों का वर्णन भाग 3 में है, आर्टिकल 12 से लेकर 35 तक। मूल अधिकारों को मैग्ना कार्टा कहा जाता है, संविधान का मैग्ना कार्टा किसे कहा जाता है? मूल अधिकारों को। याद रखना, इसे अधिकार पत्र कहते हैं हिंदी में। मूल अधिकार में, मूल संविधान में 7 मौलिक अधिकार थे, बाद में 6 कर दिए गए, चौवालीसवें संविधान संशोधन से एक हटा दिया संपत्ति का अधिकार। बी आर अंबेडकर ने संवैधानिक उपचारों के अधिकार को संविधान की आत्मा कहा है या हृदय कहा है, एक ही बात है।
मूल अधिकार जो है वो जनता के लिए सकारात्मक है, जबकि राज्य के लिए कैसे हैं, नकारात्मक। तो एग्जाम में अगर ऐसा कोई फैक्ट आता है तो याद रखना, मूल अधिकार जनता के लिए सकारात्मक है जबकि राज्य के लिए नकारात्मक, क्योंकि ये जनता को तो छूट प्रदान करते हैं जबकि राज्य के ऊपर कुछ प्रतिबंध लगा देते हैं कि वो ये काम नहीं कर सकता। मूल अधिकार असीमित नहीं है, राज्य उन पर युक्तियुक्त प्रतिबंध लगा सकता है। हमें पता है कि आपातकाल के दौरान उन पर प्रतिबंध लग सकता है। तो हमारे देश में किसी भी व्यक्ति का मौलिक अधिकार असीमित नहीं है, सीमित है। आगे बढ़ते हैं। मूल अधिकार वाद योग्य है, न्यायालय जाया जा सकता है अगर आपके मौलिक अधिकार कोई हनन करे तो। मौलिक अधिकार न्यायोचित है, व्यक्ति को अदालत जाने की शक्ति देते हैं। मूल अधिकार स्थायी नहीं है, स्थायी है ही नहीं सकते हैं क्योंकि मूल अधिकार हैं भाई, कोई परिस्थितियां बदली तो हटाना पड़ेंगे, कुछ परिस्थितियों में आपको देने पड़ेंगे। तो संसद इनमें कटौती कर सकती है, हमें पता है की भी गई है, चौवालीसवें संविधान संशोधन से हटा दिया संविधान। राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान इन्हें निलंबित किया जा सकता है और 20 और 21 को निलंबित नहीं किया जा सकता कुछ विशेष स्थितियों में। राष्ट्रीय आपातकाल से भिन्न ऐसे क्षेत्र इसका इनमें क्रियान्वयन रोका जा सकता है जहां सैन्य कानून प्रभावी हो। ये बात हम बहुत सिंपल तरीके से जानते हैं कि ऐसे क्षेत्र जहां सैन्य कानून प्रभावी होते हैं वहां पर मौलिक अधिकारों में से कुछ अधिकार शून्य कर दिए जाते हैं, शून्य घोषित कर दिए जाते हैं। आगे बढ़ते हैं। अब हमें जो मौलिक अधिकार हैं वो याद करने हैं, तो हमें पता है 12 और आर्टिकल 13 जो है वो किसी विशेष मौलिक अधिकार का वर्णन नहीं करता। 12 में लिखा है राज्य की परिभाषा और 13 में लिखा है, 12 क्या कहता है, राज्य की परिभाषा, और 13 कहता है कि संसद अगर ऐसा कोई कानून बनाती है तो जिससे मौलिक अधिकारों का हनन हो तो वह कानून स्वतः शून्य हो जाएगा, उस मात्रा तक शून्य हो जाएगा जिस मात्रा तक वह मौलिक अधिकारों का हनन करता हो। तो ये दो हमें याद है। आगे के आर्टिकल्स हम याद कर लेते हैं। आर्टिकल 14, 15, 16, 17, 18, ये जो पांच आर्टिकल हैं ये विधि के समक्ष समानता की बात करते हैं। आर्टिकल 14 क्या कहता है? विधि के समक्ष समता, विधि के समक्ष समता। अभी हम डिटेल में बात करेंगे इस पे, लेकिन अभी आर्टिकल्स रट लेते हैं। तो 14 कैसे याद करें कि विधि की बात करता है? देखिए 14 साल तक के जो बच्चे होते हैं उन पे सब पे एक जैसे कानून लागू होते हैं ना, तो भले से वो लड़का हो या लड़की हो उन्हें हम बालक कहते हैं और बालक के ऊपर सब पे एक जैसे कानून होते हैं। तो 14 से याद हो जाएगा कि सारी विधियां 14 तक के बच्चों पर एक जैसी होती हैं, तो विधि के समक्ष सब समान होंगे। हम याद करने के लिए इनको जोड़ रहे हैं। आर्टिकल 15 में क्या दिया हुआ है? देखो आर्टिकल 15 कैसे लिखेंगे, ऐसे। तो एक व्यक्ति के साथ पांच आधारों, एक व्यक्ति के साथ पांच आधारों, धर्म, जाति, वंश, लिंग, जन्म स्थान, इन पांच आधारों पर विभेद नहीं किया जाएगा। ये कहाँ लिखा हुआ है? 15 में। 16, देखो सोलह, सोलह कैसे याद करेंगे? सोलह साल की उम्र में आदमी को काम करना पड़ता है, तो सोलह क्या हो जाता है? सोलह से काम करने या काम में नियोजन की बात कर रहे हैं, लोक नियोजन की बात कर रहे हैं, तो लोक नियोजन हो गया सोलह। सत्रह याद करते हैं, सत्रह में है अस्पर्शता। क्या है? अस्पर्शता। देखिए अस्पर्शता कैसे याद करेंगे? हम बोले हिंदी में स सत्रह, सत्रह पे क्या होता है? खतरा, खतरे से क्या हो गई? अस्पर्शता। खतरा था इसीलिए तो अस्पर्शता बना दी हमने, तो सत्रह पे हो गया खतरा, खतरे से हमने क्या बना दी? अस्पर्शता। अब बचा अठारह, अठारह में उपाधियों का अंत। कैसे याद करेंगे? देखो अठारह उपाधियां प्राप्त थी उसे, ऐसे कर ले, जोड़ लीजिए, अठारह उपाधियां प्राप्त थी तो अठारह याद हो जाएगा। चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, ये पांच आर्टिकल्स हमने याद कर लिए। इन सात आर्टिकल्स की थोड़ी डिटेल देख लेते हैं। बारह में क्या दिया हुआ है? राज्य की परिभाषा। यहाँ राज्य शब्द में क्या-क्या चीजें शामिल हैं? भारत की सरकार और राज्य, भारत की संसद, ये शामिल हैं राज्य में। प्रत्येक राज्य सरकार और विधानमंडल राज्य शब्द में शामिल हैं। स्थानीय निकाय राज्य शब्द में शामिल हैं और अन्य सभी निकाय या वैधानिक प्राधिकरण जैसे L I C, O N G C, ये सब भी राज्य शब्द में शामिल है, ऐसा कहता है भारत के संविधान का आर्टिकल बारह। ये याद रखना, एक शब्द में राज्य की परिभाषा तो दी हुई है। देखो बारह कैसे लिखते हैं, ऐसे। राज्य कैसे लिखते हैं, ऐसे। राज्य में ये जो है ना, ये उल्टा है, वन टू टू वन राज्य की परिभाषा। तो उस परिभाषा में क्या-क्या चीजें शामिल है याद रखना, भारत की सरकार, राज्य की सरकार, स्थानीय निकाय और स्थानीय प्राधिकरण जैसे L I C, O N G C, ये सब राज्य कहलाएंगे आर्टिकल बारह के हिसाब से। और आगे बढ़ते हैं, हाँ, अलग-अलग बात थे, इनको नहीं समझना है। आर्टिकल तेरह, आर्टिकल तेरह कहता है कि अगर कोई कानून बना हुआ है और वो कानून मौलिक अधिकारों का हनन करता है तो वह उस स्तर तक, उस, उस तक शून्य हो जाएगा जहां तक वो मौलिक अधिकारों का हनन करता है। तो तेरह, बोलो एक बार, तेरह, तेरह से तेरह सब कुछ शून्य है। तेरह क्या है? शून्य। मतलब हम तेरी मेरी करने लग जाते हैं ना तो हमारी इज्जत शून्य हो जाती है, होता है ना, जो ज्यादा तेरा मेरा करके बोलते हैं उनको, उनकी इज्जत नहीं करते लोग, शून्य हो जाती है उनकी इज्जत। तो तेरह is equal to शून्य, याद कर लो। मौलिक अधिकारों से असंगत विधियां हैं, इसमें तीन अलग-अलग आर्टिकल्स में बात की गई है, तेरह एक दो तीन और चार। संविधान के प्रारंभ में में जो विधियां प्रवृत्त थी वो उन मात्रा तक शून्य हो जाएगी जिस मात्रा तक वो मौलिक अधिकारों का हनन करती है। ये पहला पॉइंट है। राज्य कोई विधि नहीं बनाएगा इस भाग के प्रवृत्त अधिकारों को छीनती हो या कम करती हो, और अगर बनाएगा तो वो उस मात्रा तक शून्य हो जाएगी। तो ये दोनों क्या हो गया, एक आर्टिकल कह रहा है कि पहले संविधान लागू होने से पहले अगर ऐसे कोई कानून बने हुए हैं जो मौलिक अधिकारों का हनन करते हों तो मौलिक अधिकार के लागू होने पर वह कानून स्वतः शून्य हो जाएगा, उस मात्रा तक शून्य हो जाएगा जिस मात्रा तक वो मौलिक अधिकार का हनन करे।
और आर्टिकल तेरह का टू क्या कह रहा है कि अब राज्य ऐसी कोई विधि नहीं बनाएगा जो मौलिक अधिकारों का हनन करे। अगला है, विधि और प्रवृत्त विधि इस शब्द को परिभाषित किया गया है कि इसमें क्या क्या शामिल होगा। तो उस विधि और प्रवृत्त विधि में डिटेल में बहुत सारी बातें हैं, आप लोग ये याद रख लेना मेरे हिसाब से कि विधि शब्द में प्रथा, रूढ़ी, परंपरा, कानून और अध्यादेश, इन पांचों चीजों को जो है क्या अध्यादेश, आदेश, उपविधि, नियम, प्रथा, परंपरा और अधिसूचना या कानून, इन सबको विधि कहा गया है। आर्टिकल तेरह चार क्या कहता है, इस अनुच्छेद की बात तीन सौ अड़तीस अड़सठ के अधीन संविधान संशोधन को पर लागू नहीं होगी। तो ये बात बाद में चेंज भी हुई, आप इसको बहुत ज़्यादा मत डीप में जाइए, ये याद कर लीजिए कि जो तीन सौ अड़सठ आर्टिकल है उसके तहत आर्टिकल तीन जो है वो सॉरी तेरह का जो चार है वो प्रवृत्त नहीं होता है, या दोनों में कंट्रोवर्सी की स्थिति होती है तो उसमें सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन समझनी होती है। आज हम सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन पे नहीं जाते, जल्दी जल्दी हमें ये आर्टिकल्स ही याद करने हैं। तो बारह और तेरह हमने समझा, अब आर्टिकल चौदह पे आ जाते हैं। हमने पढ़ा कि चौदह में क्या दिया हुआ है, विधि के समक्ष समता दी हुई है। तो इसके दो अंग होते हैं। क्या लिखा हुआ है इस आर्टिकल में, राज्य भारत के राज्य क्षेत्र में किसी व्यक्ति के को विधि के समक्ष समता या विधियों के समान संरक्षण से वंचित नहीं करेगा। तो हम यहाँ पहले दो बातें याद कर लेते हैं कि आर्टिकल चौदह में दो बातें दी हुई हैं, एक दिया हुआ है विधि के समक्ष समता और एक दिया है विधियों का समान संरक्षण। तो विधि के समक्ष समता कहाँ से ली गई है, ब्रिटेन से ली गई है, जबकि विधियों के समान संरक्षण कहाँ से लिया गया है, अमेरिका से लिया गया है। तो विधि के समक्ष समता का क्या अर्थ होता है, देखिए इसका सिंपल सा अर्थ होता है कि कानून के समक्ष सारे लोग समान होंगे, ये इतना सा कहता है विधि के समक्ष समता। जबकि विधि के समान संरक्षण का क्या अर्थ है कि भैया गरीब अमीर आदि जो लोग हैं, या गरीब अमीर महिला पुरुष, विधि इन सबको बराबर रखने या समान परिस्थिति तक लाने के लिए भेदभाव कर सकती है। याद रखना समान संरक्षण में ही इसका भेदभाव भी छिपा हुआ है कि दोनों को एक पलड़े पर लाने के लिए, दोनों को बराबर करने के लिए करने तक विधि जो है वो भिन्न भिन्न हो सकती है, ये बात याद रखिएगा। जैसे एक व्यक्ति ने हत्या की है और एक व्यक्ति ने जानबूझकर हत्या की है, तो यहाँ दो अलग-अलग बातें हो गई। एक व्यक्ति ने अपने जान बचाने के लिए हत्या की थी और एक व्यक्ति ने आ, दूसरे की हत्या जानबूझकर की है, मतलब जान लेने के इरादे से जान ली है, तो ये दोनों अलग-अलग है। तो अगर विधि के समक्ष समता की बात की जाए तो दोनों ने हत्या की है तो दोनों को समान सजा दी जाए, लेकिन अगर ये कानून लागू हो जाए विधि के समान संरक्षण वाला, तो ये कहता है कि नहीं भैया, इन्होंने जिन जिन उद्देश्य से उनकी हत्या की है या हत्या की है तो अलग-अलग सजाएं होंगी, क्योंकि एक का एक ने हत्या की है अपनी जान बचाने के लिए, एक ने हत्या की है किस कुछ दूसरे उद्देश्य से, मतलब हत्या करने के उद्देश्य से हत्या की है, तो दूसरे वाले को सजा देंगे, पहले वाले को छोड़ देंगे। ये प्रावधान कहता है विधियों के समान संरक्षण का। आगे बढ़ते हैं, यह नागरिकों को भी प्राप्त है और विदेशियों को भी प्राप्त है, ये याद रखना।
अब चार आर्टिकल्स, पांच आर्टिकल्स हैं, रटी लेते हैं। चौदह, पंद्रह, उन्नीस, उन्नीस, उनतीस और तीस, ये पांच आर्टिकल्स ऐसे हैं जो विदेशियों को भी प्राप्त हैं और भारतीयों को भी प्राप्त हैं। इसके बाद के जो आर्टिकल्स हैं वो विदेशियों को प्राप्त नहीं है। तो आप केवल पांच आर्टिकल्स रट्टा मार लीजिए, थोड़ा सा हमें याद करना है। चौदह, पंद्रह, चौदह, पंद्रह, उन्नीस, उनतीस, तीस, ये जो पांच आर्टिकल्स हैं ये सबको या, याद रखने हैं। यहाँ व्यक्ति शब्द में विधिक व्यक्ति भी शामिल है, निगम भी शामिल है और बाकी की जो संस्थाएं होती हैं उनको भी व्यक्ति मानता है ये आर्टिकल। इसके कुछ अपवाद हमारे संविधान में ही वर्णित हैं, जैसे राष्ट्रपति, भारत के राष्ट्रपति और राज्यपाल पर ये विधि के समक्ष समता वाला कानून लागू नहीं होता। मान लीजिए कि हमारे राष्ट्रपति जी ने के ऊपर कोई केस दर्ज होता है तो संविधान क्या कहता है कि राष्ट्रपति को अपने पद पर रहते हुए किसी कानूनी बाध्यता के लिए बाध्य नहीं किया जाएगा, तो वो इसका क्या हो गया, फिर अपवाद हो गया है, क्योंकि विधि के समक्ष समता नहीं रही ना वहां। अपने कार्यकाल के दौरान किए गए न्याय कार्यों के लिए वो न्यायालय में जवाब भी नहीं रहते हैं और पदावधि के दौरान उनको न्यायालय में दंडित भी नहीं किया जा सकता है, उनको गिरफ्तार भी नहीं किया जा सकता, दीवानी मुकदमा भी चलाना हो तो उसके लिए परमिशन लेनी होगी। संसद के किसी सदस्य के वक्तव्य के विरुद्ध न्यायालय में कोई कार्रवाई नहीं की जाती है, क्योंकि उसकी कार्रवाई के लिए वो सुरक्षित है। मतलब संसद में जो भी बातें कही जा रही, कोई अगर किसी व्यक्ति को गाली दे देता है तो वो किसी पुलिस थाने में रिपोर्ट नहीं लिखवाएगा, क्योंकि हमारे संविधान ने संसद में जो कार्य किए जाते हैं उनको संसद तक ही सीमित रखा है, बाहर उनके आगमन पर या उनके लिए न्यायालय में कोई पक्ष रखने की बात नहीं की गई है, इसलिए ये भी इसका एक अपवाद हो जाता है। विदेशी शासक, राजनीतिक या कूटनीतिज्ञ हमारे देश में अगर आते हैं तो उनको भी विधि के समक्ष समान संरक्षण से छूट दी गई है। संयुक्त राष्ट्र का कोई प्रतिनिधित्व आता है तो उसके भी, उसको भी इससे छूट दी गई है। तो ऐसे आर्टिकल चौदह ओवरऑल क्या कहता है कि विधि के समक्ष समता है और विधि के समान संरक्षण है, दोनों मिलाकर भारत में लागू की जाएंगी। और उसी में कुछ अपवाद लिखे हैं तो हमने तीन चार अपवाद भी याद कर लिए। आर्टिकल चौदह के बाद आगे बढ़ते हैं। आर्टिकल पंद्रह क्या कहता है? आर्टिकल पंद्रह कहता है कि एक व्यक्ति के साथ, ये पंद्रह लिखा हमने, एक व्यक्ति के साथ इन पांच आधारों पर, पांच कौन कौन से आधार हैं? धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग और जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव का निषेध, भेदभाव नहीं किया जाएगा, याद रखना ये बात। और इसी में छह अलग अलग बातें की गई हैं। यहीं से क्वेश्चन बनते हैं कि महिलाओं को आरक्षण किस किस आर्टिकल से दिया गया है। तो देखिए, वैसे तो ये कहता है कि ना तो जाति के आधार पर आरक्षण होगा या भेदभाव किया जाएगा, लेकिन इसी के सब आर्टिकल्स में आरक्षण की बात की गई है, वो हम पढ़ लेते हैं।
राज्य के नागरिकों के विरुद्ध केवल धर्म, जाति, लिंग, जन्म स्थान के आधार पर विभेद नहीं किया जाएगा, ये इसका उपखंड एक कहता है। उपखंड दो कहता है कि कोई नागरिक केवल इन पांच आधारों के आधार पर कोई निर्योग्यता या दायित्व या निर्बंधन के लिए योग्य नहीं होगा। मतलब ऐसा नहीं कि इन पांच आधारों पर आप उस पर टैक्स लगा दो। पहले आर्टिकल और दूसरे दूसरे उपबंध में डिफरेंस है। पहला कहता है कि इन पांच आधारों पर किसी के साथ भेदभाव नहीं किया जाएगा। उपखंड दो कहता है कि इन पांच आधारों पर किसी एक व्यक्ति से के साथ कुछ स्पेशल नहीं किया जाएगा, जैसे उस पर टैक्स लगा दिया आपने या उस पर ज़्यादा टैक्स, उस सबसे टैक्स वसूल रहे हैं उससे ज़्यादा वसूल कर रहे हैं, एक व्यक्ति को जाति के कारण कहीं पे आने जाने नहीं दे रहे हैं, तो ऐसी बातें यहाँ कही गई है। आगे बढ़ते हैं, उपखंड तीन जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना। राज्य को स्त्रियों और बालकों के लिए कोई विशेष उपबंध करने से नहीं रोकेगा। तो महिलाओं के लिए और पुरुषों के लिए, सॉरी बच्चों के लिए जो भी विशेष उपबंध किए जाते हैं वो भारत की सरकार इसी आर्टिकल के तहत करती है। तो भले इसे वो उज्ज्वला योजना में महिलाओं को गैस सिलेंडर बांटने की हो, रजिस्ट्री में महिलाओं को पैसे में छूट दी, जो शुल्क लगता है उसमें छूट की बात हो, बच्चों के लिए आरटीआई की बात हो या महिलाओं के लिए आरक्षण की बात हो, वो सारा जो प्रोसेस है वो इसी आर्टिकल का फॉलो करके क्या कहा करा जाता है, याद रखना। अगला आर्टिकल कहता है कि सामाजिक एवं शैक्षणिक रूप से पिछड़े या एस टी एस सी के विकास के लिए कोई उपबंध कर सकती है। तो जो राजनीतिक रूप से एस टी एस सी को या किसी भी प्रकार का आरक्षण है, देखो नौकरियों की बात नहीं कर रहे हैं, महिलाओं के लिए तो नौकरियों की बात भी आर्टिकल पंद्रह तीन में ही हो गई है, लेकिन S T S C O B C के लिए आरक्षण की, नौकरियों में आरक्षण की बात यहाँ नहीं हो रही है, आगे होगी वो सोलह में। तो आर्टिकल सोलह पंद्रह चार क्या कहता है कि विधानसभा में MPPSC के फॉर्म भरने में या किसी और चीज़ में एस टी एस सी या पिछड़े वर्गों को छूट देनी है तो वो आर्टिकल इससे दी जाएगी। केवल नौकरियों में जो आरक्षण है वो सोलह के तहत दिया जाएगा, वो आगे पढ़ेंगे हम। अगला आर्टिकल क्या कहता है कि सामाजिक एवं शैक्षणिक रूप से पिछड़े हुए के उत्थान के लिए प्रवेश संबंधित छूट बनाई जा सकती है। तो ये पांच बातें हमें याद रखनी है। ओबीसी, इसी से ओबीसी को 27 परसेंट आरक्षण मिला है उच्च शिक्षण संस्थानों में। 103वें संविधान संशोधन 2019 द्वारा जोड़ा गया है, तो स्पेशल बात है, याद रख लेना। आर्टिकल 15 का 6 पढ़ रहे हैं हम, क्या पढ़ रहे हैं? आर्टिकल 15 का सब आर्टिकल 6। तो 15 6 क्या कहता है? ईडब्ल्यूएस के लिए, ईडब्ल्यूएस के लिए नौकरियों को छोड़कर अन्य स्थानों पर छूट देने की बात करता है। क्या कह रहा हूं मैं? नौकरियों को छोड़कर अन्य स्थानों पर छूट देने की बात करता है पंद्रह छः, याद रखना। तो पंद्रह चार पाँच छः जो हैं वो S T S C O B C वर्गों को उन्नति के लिए विशेष व्यवस्था, शिक्षण संस्थानों में विशेष व्यवस्था और ईडब्ल्यूएस के लिए विशेष व्यवस्था, ये तीन आर्टिकल्स इस प्रकार की बात करते हैं, ऐसे याद रखना है। नौकरियों में जो भी आरक्षण है वो S T S C O B C के लिए 16 में होगा, जबकि महिलाओं के लिए नौकरियों में भी आरक्षण यहीं पे कर दिया गया है, याद रखना।
अब आर्टिकल 16 पे आते हैं। आर्टिकल 16 क्या कहता है? 16 कहता है काम के बारे में, लोक नियोजन के बारे में, नौकरियों के बारे में। तो 16 के अंदर जो बातें हैं वो समझते हैं। देखिए 16 पूरा डिटेल में नहीं याद रखो तो इसके दो आर्टिकल्स याद रखो, 16 तीन और 16 चार। 16 तीन क्या कहता है कि संसद विधि बनाकर लोक नियोजन के किसी आ, के लिए किसी राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के निवास के संबंध में शर्तें जो है वो लगा सकती है। तो अब एक बहुत इंपॉर्टेंट बात याद रखना कि 16 तीन के तहत ही निवास से संबंधित जो आरक्षण है वो दिया जाता है, या किसी नौकरी में निवास की जो शर्त है वो रखी जाती है तो वो सोलह तीन के तहत रखी जाती है। और इस पे विधि बनाने का अधिकार केवल और केवल संसद को है, ये जरूर याद रख लेना। केवल संसद विधि बना सकती है, विधानसभा नहीं बनाती है इस पे संबंधित विधि। आगे बढ़ते हैं सोलह चार, ये सबसे इंपॉर्टेंट आर्टिकल है जो S T S C O B C को जो नौकरियों में आरक्षण है वो इस आर्टिकल के तहत ही दिया जाता है। राज्य पिछड़े वर्गों के नागरिकों की नियुक्ति या पदों के लिए आरक्षण की व्यवस्था इस आर्टिकल से कर, करती है। याद रखना, ये हमें याद रखना है कि ये इंपॉर्टेंट जो आर्टिकल है सोलह चार है। इसके अंदर की डिटेल्स भले ही से आप याद मत कीजिए, लेकिन सोलह चार में एक और दो भी हैं, इतना डीप में नहीं जाते अभी। सोलह पाँच क्या कहता है कि धार्मिक और संप्रदाय से संबंधित नियुक्ति में उस धार्मिक संप्रदाय को वरीयता दी जा सकती है। तो तीन आर्टिकल हो गए। सोलह तीन कहता है स्थान से संबंधित आरक्षण के बारे में, सोलह चार कहता है S T S C O B C को नौकरियों के संबंध में आरक्षण, और सोलह पाँच कहता है धार्मिक संप्रदाय की जो कार्य है उसमें उसी धार्मिक संप्रदाय को वरीयता देने की बात। आगे बढ़ते हैं, आर्टिकल सत्रह क्या कहता है? अस्पृश्यता की बात करता है आर्टिकल सत्रह। अस्पृश्यता क्या होती है भैया? अनटचेबिलिटी। जो छोटी जाति के लोग हैं उनके संबंध में बड़ी जाति के लोगों द्वारा छुआछूत का व्यवहार करना अस्पृश्यता है। तो इसे हमारे संविधान द्वारा ही समाप्त किया गया। खैर अब तो मानव विकास ही इतना अच्छा हो चुका है कि इन सब बातों का कोई महत्व नहीं रहा, लेकिन सत्रह कहता है अस्पृश्यता का अंत, याद रखना। तो अस्पृश्यता के लिए कानून बनाया हमने 1955 में, जिसका नाम पहले था अस्पृश्यता अधिकार अधिनियम, और बाद में इसका नाम कर दिया हमने सिविल राइट एक्ट या नागरिक अधिकार अधिनियम 1955। नाम कब बदला गया? 1976 में बदला गया, ये याद रखना आर्टिकल 17। अब आते हैं आर्टिकल 18 के बारे में। आर्टिकल 18 कहता है 18 उपाधियों के बारे में। तो उपाधियों का अंत करता है कि दो चीजें हैं, राज्य जो है वो शिक्षा और सेना, दो स हैं, एक तो शिक्षा और सेना से संबंधित कार्यों को छोड़कर किसी भी क्षेत्र में उपाधियां नहीं दी जाएंगी, उपाधियों का अंत किया जाता है। अब भारत में कोई भी व्यक्ति उपाधि नहीं देगा। से रिलेटेड कुछ बातें ऐसी आती है कि पद्मश्री उपाधि है क्या, तो सुप्रीम कोर्ट अलग अलग वाद में कह चुका है कि पद्मश्री उपाधि नहीं है, ये पुरस्कार है। या भारत रत्न उपाधि है क्या, तो उपाधि नहीं, एक पुरस्कार के रूप में उनको शामिल किया गया है, ये याद रखना।
आगे बढ़ते हैं, आर्टिकल 19 से लेकर के 19, 20, 21 और 22, ये चार आर्टिकल जो संविधान के हैं ये मनुष्यों को देते हैं या भारतीय नागरिकों को देते हैं स्वतंत्रता। क्या देते हैं? स्वतंत्रता। तो इन पांच आर्टिकल्स के बारे में हम याद रख कर लेते हैं क्या क्या है इसमें। देखो 19 में है स्वतंत्रता। कौन सी स्वतंत्रता है? पांच स्वतंत्रता है। 20 में तीन बातें हैं। जब भी किसी व्यक्ति को पुलिस द्वारा अरेस्ट किया जाता है तो दो आर्टिकल्स काम के होते हैं, एक 20 और एक 22। तो 20 जो है वो अरेस्ट करने से पहले की बात है, अरेस्ट कर लेने के बाद की बात है 22 में। मतलब दो आर्टिकल्स हैं, थोड़ा इनको याद रखना कि जब भी पुलिस द्वारा किसी को अरेस्ट किया जाए या अरेस्ट करने की कोई बात हो तो आर्टिकल 20 और 22 वहाँ काम में आते हैं। 21 जो है वो प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता की बात करता है, ये दैहिक स्वतंत्रता वाला आर्टिकल है। 19 कैसे याद करेंगे आप लोग? 19 याद करने के लिए ऐसे याद कर लो कि देखो 18 के बाद आपका वोटर आईडी बन जाता है, तो आप बैंक अकाउंट खुलवाने के लिए या आपका और कुछ भी वोट देने के लिए, सारे काम, व्यापार करने के लिए, इस राजनीति में आने के लिए, चुनाव में खड़े होने के लिए, सबके लिए स्वतंत्र हो जाते हैं। तो 19 में आदमी को क्या हो जाती है? स्वतंत्रता हो जाती है। याद रख लिया हमने। 20 और 22 हमें याद रखना है अरेस्ट होने से संबंधित है, और 21 है देह, दैहिक स्वतंत्रता से संबंधित या प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता से संबंधित। तो ये चार आर्टिकल्स की डिटेल थोड़ी सी देख लेते हैं। आर्टिकल 19 में छह अलग अलग आर्टिकल्स दिए हुए हैं, क्या क्या अलग है, और बाद में तो एक और बढ़ा दिया गया तो वो छः के बजाय छः के बजाय सात भी कुछ कहीं पे लिखा हुआ मिलेगा, लेकिन आप आंसर के रूप में ये छः ही करेंगे। क्या क्या है देखिए, अब इसको याद करना है। क ख ग घ ण च के रूप में जो छह स्वतंत्रताएं हैं इनको या तो आप ए बी सी डी के फॉर्मेट में याद करें। क्या स्वतंत्रताएं दी गई हैं, इसी में से एक हटा दिया गया है, याद रखना, संपत्ति के संबंधित भी अधिकार इसी में था जो चौवालीसवें संविधान संशोधन से हटाया। तो वो जो छह बची हुई स्वतंत्रताएं वो कैसे कि अगर मान लीजिए मैं बोलता हूँ, अच्छा वाक अभिव्यक्ति क्या होती है? वाक अभिव्यक्ति मतलब बोलने की स्वतंत्रता। तो बोलने की जो स्वतंत्रता, मान लीजिए मैं कहीं चौराहे पर खड़ा होकर के बहुत मधुर बोलता हूँ तो लोग आकर के मुझे सुनने लग जाते हैं, तो पहली स्वतंत्रता हो गई बोलने की। अब जब मुझे लोग सुनने लगेंगे तो हमारा जो दूर से किसी व्यक्ति को देखने पर क्या लगेगा कि एक सम्मेलन हो रहा है जहाँ एक लेखक या गायक क्या कर रहा है, सम्मेलन कर रहा है। तो बोलने से क्या हुआ, सम्मेलन बन गया। मान लो कि अगर मेरे अलावा बाकी सब लोग भी अपने अपने विचार प्रकट करने लगे तो वो सभा बन जाएगी। तो पहला पॉइंट था बोलना, बोलने से सम्मेलन हुआ, सम्मेलन से वो सभा में बदल गई या संगम या सभा में बदल गया। अब हो सकता है कि उनका आपस में एक संगठन बन जाए, तो वो संगठन में क्या हो जाएगा, संगठन बनाने की स्वतंत्रता। तो ये तीन स्वतंत्रताएं जो है हमने साथ में याद कर ली। एक बोलने की स्वतंत्रता, बोलने से क्या हुआ, अगर व्यक्ति बोलना शुरू किया तो उसकी दूसरे लोग सुन सुन रहे हैं तो सम्मेलन हो गया। सम्मेलन के बाद इनका एक ग्रुप बन गया तो संघ बनाने की स्वतंत्रता हो गई। तीन स्वतंत्रताएं हो गई।
मान लो ये ग्रुप बोले कि चलो अपन तो अब साथ में कहीं घूमने चलते हैं, तो चौथी स्वतंत्रता क्या हो जाएगी? घूमने जाने की स्वतंत्रता, या भारत के राज्य क्षेत्र में कहीं भी निर्बाध भ्रमण की स्वतंत्रता, तो राज्य क्षेत्र में अबाध भ्रमण हो जाएगा। मान लो ये घूमने गए और आपस में दो चार जोड़ों को आपस में प्यार हो गया, तो वो बोले हम तो यहीं बस जाते हैं, जम्मू कश्मीर गए थे घूमने और वहाँ अच्छा लगा, वो वहीं बस गए, तो निवास करने की स्वतंत्रता। पांचवी स्वतंत्रता क्या है? निवास करने की। अब निवास करने लगे, जेब में जो पैसे लेके गए थे वो तो खत्म हो गए, तो फिर पैसे चाहिए तो नौकरी करनी पड़ेगी, तो आजीविका अपनाने की छठी स्वतंत्रता है। ऐसी छह स्वतंत्रताएं हमारे संविधान में कुल दी हुई है। पहली कौन सी है? बोलने की। दूसरी कौन सी है? बोले तो बना सम्मेलन, सम्मेलन से संघ बना, संघ से संघ के लोग कहाँ चले गए? घूमने चले गए, मतलब घूमने की स्वतंत्रता, फिर वहाँ बस गए तो निवास करने की, और फिर आजीविका अपनाने की। ऐसी छह स्वतंत्रताएं इस आर्टिकल्स में दी गई हैं। याद रखना है इन आर्टि इन स्वतंत्रताओं के बारे में हमें थोड़ी डिटेल याद रखनी है। अब वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता में क्या-क्या चीज़ें शामिल है वो भी हम देख लेते हैं। अपने विचारों को अभिव्यक्त करना सिंपल बात है। प्रेस की स्वतंत्रता, किताब लिखना, प्रेस कोई कॉमिक्स लिखना, चुटकुला बनाना, कोई चित्र बनाना या रेत पर कुछ आकृति उकेरना, ये सब स्वतंत्रताएं आर्टिकल 19 के तहत आती है। कोई भी व्यावसायिक विज्ञापन वो भी इसी की स्वतंत्रता में शामिल है। राजनीतिक दल द्वारा भारत बंद के विरोध में अपनी दुकान खोल लेना या भारत बंद बुलाना के विरोध में अपने को खड़ा कर देना, ये भी इसी की स्वतंत्रता है। सरकारी गतिविधियों की जानकारी पाना अर्थात सूचना का अधिकार, ये भी किसी में शामिल है। सूचना का अधिकार कोर्ट ने इसमें शामिल किया है। क्यों किया? क्योंकि कोर्ट ने कहा कि हम कब कुछ बोल पाते हैं, जब हमें कुछ किसी विषय पर जानकारी होगी तब तो हम बोल पाएंगे। तो जानकारी प्राप्त करना मतलब सूचना प्राप्त करना, तो सूचना इसी का अंग हो गया, फिर इसलिए सूचना के अधिकार को इसमें शामिल कर लिया। हड़ताल करना इसमें शामिल नहीं है, लेकिन हड़ताल के जैसा न बिना हथियार के प्रदर्शन करना इसमें शामिल है, याद रखना। शांतिपूर्वक सम्मेलन हमें पता है बिना हथियार के करना है। अगर सम्मेलन में आप हथियार ले गए तो फिर वो मौलिक अधिकार नहीं है। संघ बनाना है और इस संघ में कोई भी गैर कानूनी गतिविधि नहीं करनी है, नहीं तो फिर कानून बनाकर सरकार उसको प्रतिबंधित कर सकती है, वो हमारी स्वतंत्रता का उल्लंघन हो जाएगा। अबाध्य संचरण का, लेकिन सरकार चाहे तो दो दो आधारों पर, दो आधार कौन कौन से हैं? आम जनता के हित में और अनुसूचित जनजाति के संरक्षण हेतु, इन दो हित में हमें किसी एरिया में जाने से रोक सकती है। जैसे मान लीजिए कि हमारे मध्य प्रदेश में बेगा चक में बेगा जनजाति पाई जाती है और वहाँ उनकी संस्कृति को हास होने की कोई स्थिति है, तो सरकार कानून बनाकर उस क्षेत्र में जाना प्रतिबंधित कर सकती है। या आम जनता के हित में, तो जैसे अभी हमने कोविड के टाइम पे देखा कि कोविड के टाइम पे हमारा घर से बाहर निकलना प्रतिबंधित कर दिया गया था, तो क्या वो मौलिक अधिकार का उल्लंघन था? तो नहीं। देखिए, आम जनता के हित में सरकार इन दो प्रतिबंधों को लगा सकती है, वो मौलिक अधिकार का उल्लंघन नहीं होगा, ये स्पेशली लिखा हुआ है। निवास की स्वतंत्रता तो सेम दो आधारों पर, आम जनता के हित में और अनुसूचित जाति के संरक्षण हेतु, इस पर भी प्रतिबंध लगाया जा सकता है। व्यवसाय या आजीविका अपनाने की स्वतंत्रता, रा, राज्य जो है वो कुछ मानक निर्धारित कर सकती है किसी एक विशेष व्यवसाय की, बाकी प्रतिबंध नहीं लगाया जा सकता। या राज्य इसे, राज्य जो है वैसे विधि द्वारा विनियमित कर सकता है, ऐसा हमारे संविधान में लिखा हुआ है। आर्टिकल 19 के बाद चलते हैं हम 20 पे, अपराधों के दोष सिद्धि से संरक्षण या के संबंध में संरक्षण। मैंने कहा कि आर्टिकल 20 में तीन बातें लिखी हुई हैं, याद रखना। 22 में भी तीन बातें हैं, 20 में भी तीन बातें हैं, तीन में सिमिलरली एक साथ याद रखोगे। कोई व्यक्ति किसी अपराध के लिए दोष सिद्धि नहीं ठहराएगा जा, जाएगा जब तक वह किसी विधि का उल्लंघन ना करे। मतलब जब तक आपने कोई कानून नहीं तोड़ा है आपको अपराधी नहीं घोषित किया जाएगा। किसी व्यक्ति को एक ही अपराध के लिए अभियोजन या दंडित नहीं किया जाएगा। ये क्या बात है कि किसी भी व्यक्ति को एक ही अपराध के लिए दो बार सजा नहीं दी जा सकती, एक ही अपराध की एक ही सजा दी जाएगी, ऐसा इस कानून में लिखा हुआ है। और ये जो बात है ये स्पेशली याद रखना दोहरी क्षति के सिद्धांत को पूरा करती है। तीसरी बात है, अभियुक्त किसी व्यक्ति को स्वयं के विरुद्ध गवाही देने के लिए बाध्य नहीं किया जाएगा। तो तीन बातें हैं, मान लो आपको किसी कानून के लिए सजा देनी है तो तीन बातें हो गई। अरेस्ट करने से पहले बाद वाली जो बातें हैं वो ये बीच में होगी, अरेस्ट करने से पहले वाली जो बातें हैं वो बाईस में होंगी। ये थोड़ा सा उल्टा है, हमें लगता है अरेस्ट करने से पहले वाली जो बातें हैं वो बीस में होगी, तो नहीं, उल्टा है। अरेस्ट करने के पहले की जो बातें हैं वो बाईस में होंगी और अरेस्ट कर लेने के बाद में जब कोर्ट में आप पेश हो गए तो वहाँ की जो बातें हैं वो बीस में दी हुई है, मतलब थोड़ा आगे पीछे है ये। ऐसे याद रखना है कि स्वयं को अपने विरुद्ध गवाही देने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता। आर्टिकल 21 क्या कहता है? प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता, ये बड़ी बात है, इसमें बहुत सारी चीज़ें शामिल हैं। प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता में के बारे में आर्टिकल्स कहता है कि किसी भी व्यक्ति को विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अलावा उसके प्राण और दैहिक स्वतंत्रता से वंचित नहीं किया जा सकता। मतलब विधि के अलावा बाकी किसी भी तरीके से आपने उसको वंचित किया तो ये अपराध है, मौलिक अधिकार का उल्लंघन है। मानवीय प्रतिष्ठा संग के साथ जीने का अधिकार या गरिमा के साथ जीने का अधिकार वो इसी में शामिल कर दिया गया है। स्वच्छ पर्यावरण पाने का अधिकार इसी में शामिल किया गया है। निजता का अधिकार इसी में शामिल किया गया है। स्वास्थ्य का अधिकार इसी में शामिल किया गया है। तो ये जो जीने से संबंधित बातें हैं वो इसी में है। निःशुल्क कानूनी सहायता पाने का अधिकार, त्वरित सुनवाई का अधिकार, बंधुआ मजदूरी के विरुद्ध अधिकार, शोर के, शोर शराबे के विरुद्ध अधिकार, तो ऐसे चीज़ें जो मनुष्य को जिंदा रखने के लिए जरूरी है वो सब आर्टिकल उन्नीस इक्कीस में बाद में शामिल की गई हैं। आर्टिकल 21 का क्या कहता है? शिक्षा का अधिकार, ये बाद में जोड़ा गया है। कब जोड़ा गया है? 2002 में 86वें संविधान संशोधन द्वारा। कब? 86वें संविधान संशोधन द्वारा। देखो 6 से 14 वर्ष के बच्चों की बात करनी है, तो आ, इस छः में क्या जोड़ दें, आठ जोड़ दें, तो 86वें संविधान संशोधन 2002 द्वारा, और इन दोनों में कितना डिफरेंस है, दो का, तो 86वें संविधान संशोधन 2002 द्वारा ये जोड़ा गया और 1 अप्रैल 2010 से इसे कानून बनाकर प्रभावी किया गया। याद रखना, ये 6 से 14 वर्ष के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा प्रदान करने की बात करता है। आगे बढ़ते हैं, 22, तो गिरफ्तारियों के, मैंने कहा 20 जो है वो गिरफ्तार कर लेने के बाद की तीन, तीन अधिकार देता है, 22 जो है गिरफ्तार कर लेने के पहले के तीन अधिकार देता है। तो दंड विषयक और निवारक दो प्रकार की गिरफ्तारियां होती है, उसमें से दंड विषयक गिरफ्तारी पर जो है वो ये छूट देता है, याद रखना। आर्टिकल 23 और 24 जो है वो दो बहुत सिंपल से आर्टिकल्स हैं। क्या कहते हैं, 23 और 24 शोषण के विरुद्ध अधिकार है। क्या है, शोषण के विरुद्ध। तो 23 क्या कहता है, मानव के दुर्व्यापार और बलात् श्रम से उसके संरक्षण की बात। क्या कहता है, मानव के दुर्व्यापार और बलात् श्रम के प्रतिषेध करने की बात करता है। अब याद रखना, इसमें बलात् श्रम भी शामिल है, इसमें बेगार भी शामिल है, मानव का दुर्व्यापार भी शामिल है, और इसके सिमिलर और भी कोई बात शामिल है इसमें, वो भले ही से सीधे तौर पर ना लिखी हो, लेकिन किसी भी व्यक्ति से जबरदस्ती काम कराना 23 के अंदर शामिल है। ये बात याद रखेंगे आप। आगे बढ़ते हैं, 24 क्या कहता है, 24 कहता है कि 14 वर्ष से कम उम्र के बालकों का किसी कारखाने, खान या अन्य परिसंकटमय नियोजन के लिए निषेध है, उसका नियोजन नहीं किया जाएगा। देखिए इसमें तीन ही बातें कही गई हैं, अन्य प्लेसेस पे नियोजन किया जा सकता है, मतलब कारखाने में, खान में और अन्य परिसंकटमय स्थानों पर उसके नियोजन का निषेध है, बाकी स्थानों पर कर सकते हैं। याद रखना 14 वर्ष से कम उम्र की बात करता है ये। 2016 में इससे संबंधित एक कानून बना, नाम जरूर याद रखना, बाल श्रम निषेध अधिनियम या बाल श्रम निषेध और विनियमन संशोधन अधिनियम 2016, ये 1986 के स्थान पर आया और इसने जो बालकों के संरक्षण या बालकों की स्थिति है उसको सुधारने के लिए बहुत ज़्यादा चेंज लाया है। बालकों की परिभाषा में भी चेंज किया है, जो परिसंकट में या खनन स्थान थे उनकी संख्या में भी वृद्धि की है। ऐसे बहुत सारे सकारात्मक प्रावधान इस, इस कानून के तहत किए गए हैं, याद रखना। 18 व्यवसाय और 65 प्रक्रियाओं को निषेध लागू कर दिया गया है इस कानून के तहत, और जो सजा थी उसे 20,000 से बढ़ाकर अब पाँच पचास हजार रुपये भी कर दिया गया है। अगला आर्टिकल है 25 से लेकर 28, बड़े सिंपल आर्टिकल हैं, 25, 26, 27, 28, ये चार आर्टिकल जो हैं 25, छब्बीस, सत्ताईस और अट्ठाईस, ये चार आर्टिकल जो हैं वो शोषण सॉरी धर्म की स्वतंत्रता की बात करेंगे। किस प्रकार की धर्म की स्वतंत्रता है? तो आर्टिकल 25 पे चलते हैं। आर्टिकल 25 कहता है धार्मिक स्वतंत्रता या धर्म के अंतःकरण की स्वतंत्रता। अंतःकरण में तीन शब्द शामिल है, अंतःकरण, मानना, आचरण करना और प्रचार करना। ये चारों बातें जो हैं वो 25 के एक अंतःकरण में शामिल है। अंतःकरण, मानना, प्रचार करना और प्रसार करना, इन चारों को कहते हैं आर्टिकल 25। याद रखना आर्टिकल 25 क्या छूट देता है आदमी को, कोई सा भी धर्म अपनाने की, मानने की, प्रचार करने की और आचरण करने की, ये चार स्वतंत्रताएं देता है आर्टिकल 25। आर्टिकल 25 के कुछ अपवाद भी हैं, लेकिन विशेष बात आप याद रखना कि जो सिख धर्म के लोग हैं उनको कृपाण धारण करने का अधिकार आर्टिकल 25 के तहत दिया गया है। हिंदू शब्द में इस आर्टिकल में हिंदू शब्द में सिख, जैन और बौद्ध तीन को शामिल किया गया है। यहाँ हिंदू शब्द मतलब केवल हिंदू के लिए नहीं होगा, सिख, बौद्ध और जैन भी उसी में शामिल होंगे, ये याद रखना। आर्टिकल 26 कहता है धार्मिक कार्यों के प्रबंध की स्वतंत्रता। क्या कहता है? धार्मिक कार्यों के प्रबंध की स्वतंत्रता। तो यहाँ आप एक विशेष बात जो मैं बताना चाहता हूँ वो ये है कि लोक स्वास्थ्य, सदाचार, क्या है? लोक स्वास्थ्य, सदाचार और स्वास्थ्य के अधीन रहते हुए, मतलब इनको बिगाड़ना नहीं है, इनको इनके अधीन रहते हुए आप अपने धर्म का कैसा भी प्रबंधन करो कोई समस्या नहीं है। अगर आपके धर्म प्रबंधन में इनमें से कोई बात आ, को समस्या पहुंचती है, जैसे लोक व्यवस्था, मान लीजिए आप किसी मंदिर पर एक बड़ा सा माइक लगा करके जोर जोर से वहाँ से अपना भजन करते हैं और आप कहते हैं कि हम तो हमारा भजन कर रहे हैं, जबकि उससे बहुत सारे लोगों को डिस्टर्ब हो रहा है, तो फिर वो लोक व्यवस्था के आधार पर आपके धर्म की स्वतंत्रता नहीं हुई। इनके अधीन रहते हुए आपको जो है वो अपने धर्म को प्रबंधन करना है। यह आर्टिकल की बात विशेष याद रखना। आगे बढ़ते हैं। आर्टिकल 27 कहता है किसी विशिष्ट धर्म की अभिवृद्धि के लिए करो या संदाई से स्वतंत्रता। ये यूं कह रहा है कि भारत सरकार जो पैसे कर के रूप में हमसे लेती है उन कर के पैसों को किसी एक विशेष धर्म या संप्रदाय पर खर्च नहीं किया जाएगा, या तो समान रूप से सभी को खर्च किया जाएगा। तो इसका अर्थ हम थोड़ा गलत समझते हैं, याद रखना। आर्टिकल 27 में क्या लिखा हुआ है कि सरकार के पैसे से किसी धार्मिक कार्यों को संरक्षण नहीं दिया जाएगा, सभी को समान रूप से दिया जाएगा। और इसी के तहत जो हब सब, हज सब्सिडी दी जाती थी उसे बंद किया गया है, ये विशेष बात याद रखना। आर्टिकल 28 जो है वो धार्मिक शिक्षा में उपस्थित होने की स्वतंत्रता की बात करता है।
राज्य निधि से पूर्णतः पोषित किसी शिक्षण संस्था में धार्मिक शिक्षा नहीं दी जाएगी। और इसके अलावा कुछ जगह छूट भी है कि जो विन्यास या न्यास के अधीन है वहाँ प्रशा वहाँ पर ये बात लागू नहीं होगी। मतलब जो धार्मिक शिक्षण संस्थान ये प्रशासन या न्यास के माध्यम से उनका प्रशासन होता है वहाँ पर ये बात लागू नहीं होगी, आप याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं। इसने चार प्रकार की धार्मिक शिक्षण संस्थाएं बताई हैं, उनकी डिटेल पे ना जाएं। कुल मिला के धार्मिक शिक्षण संस्था के निषेध की बात कर रहा है। आर्टिकल 29 और 30 यह है संस्कृति के अधिकार। संस्कृति के अधिकार दो हैं हमें, 29 और 30। संस्कृति के संरक्षण के अधिकार की बात की जा रही है। अल्पसंख्यक वर्ग के हितों के संरक्षण के बारे में आर्टिकल 29 व्यवस्था करता है। और आर्टिकल 30 कहता है कि शिक्षण, शिक्षा संस्थानों की स्थापना और प्रशासन में अल्पसंख्यक वर्ग को अधिकार है कि वह अपनी शिक्षा, अपनी संस्कृति के प्रचार के लिए शिक्षण संस्थाओं की स्थापना, उनका प्रबंधन और उनका प्रसार कर सकता है। तो ये दो आर्टिकल जो है वो अल्पसंख्यकों से संबंधित है, आर्टिकल 29 और आर्टिकल 30, ये दोनों याद रखना। आगे आर्टिकल 31 पे आते हैं। 31 जो है ये इसमें स्पेशली याद रखना कि अल्पसंख्यक शब्द को परिभाषित नहीं किया गया है। आर्टिकल 31 निरसित कर दिया गया है, लेकिन हम थोड़ा सा इसलिए याद रख लें क्योंकि ये सातवां हमारा मौलिक अधिकार था, इसे निरसित कर दिया गया है चौवालीसवें संविधान संशोधन 1976 सिक्स के माध्यम से, ये याद रख लेना। उसके अंदर की डिटेल याद करने की जरूरत नहीं है। कुछ आर्टिकल्स इसमें अभी भी जीवित हैं, 31 क ख ग घ अभी जीवित हैं, लेकिन इनका उपयोग नहीं बचा। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो सबसे महत्वपूर्ण बात है वो संवैधानिक उपचारों का अधिकार है। हमें पता है कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संवैधानिक उपचारों के अधिकार को क्या कहा है, संविधान की आत्मा या संविधान का हृदय कहा है। इस भाग द्वारा प्रदत्त अधिकारों को प्रवर्तित करने के लिए उपचार जो हैं वो आर्टिकल 32 में दिए हुए हैं। अब ये उपचारों के बारे में कुछ बात याद कर लेते हैं। इसमें चार बातें कही गई हैं, वो चार बातें क्या कहती हैं ये हम समझते हैं। अधिकारों को प्रवर्तित करने के लिए समुचित कार्रवाई सर्वोच्च न्यायालय में की जा सकती है। तो पहला पॉइंट है कि अधिकारों को प्रवर्तित करने का अधिकार हमारा संविधान किसे देता है, सर्वोच्च न्यायालय को देता है। सर्वोच्च न्यायालय के अधीन अधिकारों के प्रवर्तन निर्देश या आदेश जारी करने या रीट जारी करने की शक्ति उसे होगी। तो ये आर्टिकल 32 के दो में कही जा रही है बातें, याद रखना। पांच प्रकार की रीटों का वर्णन किया गया है और वो पांच प्रकार की रीटें कौन कौन सी है? बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध, अधिकार प्रच्छा और उत्प्रेषण। ये पांचों रट हमें याद करनी है। मैं याद करा देता हूँ आपको। देखिए मैंने अपने लिए कैसे याद की हुई है। एक शब्द लिखा बापू, क्या लिखा? बापू ने हमसे क्या पूछे? अधिकार।
ऐसे याद कर लो, बापू ने अधिकार पूछा, ऐसे याद करना है। बी से बंदी प्रत्यक्षीकरण याद रख सकते हो, बी ए को ले लो पूरा, बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध, उत्प्रेषण। देखिए परमादेश, प्रतिषेध, उत्प्रेषण, और ये तो अधिकार पूछा ही है तो इसको याद करने की जरूरत नहीं है। तो बी से, बी ए से है बापू, बापू ने अधिकार पूछा तो बी से बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध और अधिकार पृच्छा। अब ये पांच प्रकार की जो है उनको थोड़ा डिटेल में करते हैं। पहला पॉइंट है बंदी प्रत्यक्षीकरण, इसको हम कहते हैं इंग्लिश में हेबियस कॉर्पस। ये लेटिन भाषा का शब्द है। इसका अर्थ क्या होता है? इसका अर्थ होता है सशरीर पेश करना। क्या अर्थ होता है? सशरीर पेश करना या न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत करना या प्रस्तुत करना, ये इसका अर्थ होता है। ये न्यायालय द्वारा जारी की जाती है। जब किसी प्राधिकारी या व्यक्ति द्वारा अन्य को जबरदस्ती हिरासत में ले लिया जाता है तब न्यायालय जो है वो बंदी प्रत्यक्षीकरण की रीट जारी करता है। बहुत ज़्यादा डिटेल में मत जाना, लेकिन इसके अपवाद याद रख लेना। हिरासत कानून के तहत ये रीट जारी नहीं की जा सकती। हिरासत कानून मतलब या हिरासत जो है वो कानून सम्मत हो, उसे वारंट दिखाया गया है, वारंट जज ने जारी किया है और फिर अगर किसी को गिरफ्तार किया तो फिर वहाँ रीट जारी नहीं होगी। विधानमंडल या न्याय न्यायालय की अवमानना को कोई मामला हो तो रीट जारी नहीं होगी। न्यायालय के द्वारा उसकी हिरासत का शर्त मतलब वो सर्टिफिकेट जारी किया गया हो तो ये बात लागू नहीं होगी। हिरासत न्यायालय के न्याय क्षेत्र से बाहर हो तो वह रीट जारी नहीं होगी। ये चार ऐसी स्थितियां हैं जब ये रीट जारी जारी नहीं की जा सकती। आगे बढ़ते हैं, परमादेश। परमादेश शब्द का सिंपल अर्थ है हम आदेश देते हैं। क्या अर्थ होता है? हम आदेश देते हैं। क्या आदेश कौन दे रहा है? न्यायालय द्वारा सार्वजनिक अधिकारियों को जारी की जाने वाली रीट है और उनसे उनके कार्य करने या ना करने के बारे में इसमें पूछा जाता है। बहुत सिंपल सी है। परमादेश कौन दे रहा है? सर्वोच्च न्यायालय जो है वो किसी सार्वजनिक अधिकारी या सरकारी अधिकारी से पूछ रहा है कि ये काम तुमने किस अधिकार से किया या किस अधिकार से नहीं किया। ये दोनों बातों को कवर करती है परमादेश रीट। ठीक है, आगे बात आ, इसके अपवाद याद रखना। ये निजी व्यक्तियों के विरुद्ध लागू नहीं की जा सकती। स्पेशल बात है, परमादेश रीट निजी व्यक्ति के विरुद्ध लागू नहीं होती, जबकि हमने जो पहली रीट पढ़ी है हेबियस कॉर्पस, वो निजी व्यक्ति सरकारी कोई भी हो उसके विरुद्ध लागू होती है।
जब कर्तव्य विवेकानुसार किया गया हो तब ये लागू नहीं होती। भारत के राष्ट्रपति या राज्यपाल के विरुद्ध ये रीट जारी नहीं होती। उच्च न्यायालय के प्रमुख न्यायाधीशों के विरुद्ध ये रीट जारी नहीं होती। इसके ये अपवाद हैं, विशेष रूप से अपवाद याद रखना आप। आगे बढ़ते हैं, परमादेश के बाद आते हैं प्रतिषेध पे। प्रतिषेध का अर्थ होता है रोकना, किसी व्यक्ति को रोक ले, रोक लेना। क्यों रोकना है भैया? देखो, उच्च न्यायालय द्वारा अधीनस्थ न्यायालयों की या अधिकरणों को अपने न्याय क्षेत्र से बाहर के न्यायिक कार्य करने पर रोकना। याद रखना, जब भी कोई बड़ा न्यायालय अपने से छोटे न्यायालय या किसी प्राधिकरण जो कि न्यायिक कार्य कर रहा है उनको उस काम को करने से रोकता है तो उसे कहते हैं प्रतिषेध लगा दिया है। तो प्रतिषेध रीट का अर्थ होता है रोकना। यह प्रशासनिक प्राधिकरणों, विधिक निकायों, निजी व्यक्ति के विरुद्ध उपलब्ध नहीं है। याद रखना, प्रशासनिक न्यायाधिकरण नहीं है, ये केवल न्यायाधिकरण होगा, अपीलेट बोर्ड होगा तो लागू हो जाएगी। विधायी निकाय के खिलाफ नहीं हो सकती, निजी व्यक्ति के खिलाफ लागू नहीं कर सकते। आगे बढ़ते हैं, उत्प्रेषण। उत्प्रेषण शब्द का ही अर्थ है प्रमाणित करना, इसको उत्प्रेषित कीजिए, इसको सिद्ध कीजिए। इसका यह अर्थ होता है कि ये उत्प्रेषित कीजिए, प्रमाणित कीजिए, सूचना दीजिए, ऐसा इसका अर्थ होता है। उच्च न्यायालय द्वारा अधीनस्थ न्यायालय या अधिकरण के विरुद्ध ये रीट जारी की जाती है। प्रतिषेध केवल निवारक है, जबकि उत्प्रेषण निवारक एवं सहायक दोनों है। ये बात थोड़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए, अभी हमने दो रीट पढ़ी, एक प्रतिषेध रीट और एक उत्प्रेषण रीट। तो प्रतिषेध जो है वो केवल रोक लगाती है, उत्प्रेषण कहती है कि आप रोक भी लगाओ और मेरे पास भेज दो, मैं देखूंगा इसे। तो ये क्या करने का काम कहती है उत्प्रेषण रीट। 91 में सर्वोच्च न्यायालय ने व्यवस्था दी कि न्यायिक, अर्धन्यायिक और प्रशासनिक प्रकरणों के विरुद्ध जारी की जा सकती है, जबकि प्रतिषेध रीट प्रशासनिक कार्यों के लिए या विधायी कार्यों के लिए जारी नहीं होती है। यह भी विधिक या निजी व्यक्ति के विरुद्ध लागू नहीं होती है। आगे बढ़ते हैं। अभी तक इस टॉपिक में हम दो अधिनियम, 1919 का अधिनियम और 1935 का अधिनियम पढ़ चुके हैं। संविधान सभा और उससे रिलेटेड जितने फैक्ट हो सकते थे वो सारे हम पढ़ चुके हैं। मौलिक अधिकार नाम का जो टॉपिक है वो पूरा हम पढ़ चुके हैं, उसमें एक एक आर्टिकल्स हम देख चुके हैं, उसके अपवाद भी देख चुके हैं। नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, डीपीएसपी। ये क्या है थोड़ा समझते हैं। देखिए, डीपीएसपी भी मौलिक अधिकारों का ही स्वरूप है। ये वो मौलिक अधिकार हैं जो सरकार उस समय हमें नहीं दे पाई जिस समय भारत का संविधान लागू हुआ। तो संविधान निर्माताओं ने इनको मौलिक अधिकारों के रूप में रखा, लेकिन इस तरीके से कि आगे जब सरकार सक्षम हो जाएगी, जब सरकार इनको देने के लिए कैपेबल होगी तो आपको ये उपलब्ध कराएगी, इसलिए इनको नीति निर्देशक नाम के सिद्धांत में रखा। इस दुनिया में सबसे पहली बार अगर किसी देश ने नीति निर्देशक सिद्धांत रखे तो वो स्पेन था। स्पेन इस दुनिया का पहला ऐसा देश है जिसने दुनिया को नीति निर्देशक सिद्धांतों की अवधारणा दी, सिद्धांतों का लॉजिक दिया कि ऐसा भी कुछ हो सकता है।
स्पेन के संविधान से 1937 में आयरलैंड का संविधान बना। आयरलैंड का जो संविधान है इसे हम ल्यूरेट्स द हिरन कहते हैं। क्या कहते हैं? ल्यूरेट्स द हिरन या आयरिश संविधान भी कहा जाता है सरल शब्दों में। तो इस संविधान में इन नीति निर्देशक तत्वों को क्रम से व्यवस्थित तरीके से शामिल किया गया था। और भारत का जो संविधान है, जब संविधान निर्माता संविधान निर्माण कर रहे थे तो इस आयरलैंड के संविधान से ही हमने प्रेरणा लेकर के इनको हमारे संविधान में शामिल किया। तो याद रखना, भारत के संविधान में जो नीति निर्देशक तत्व हैं वो आयरलैंड के संविधान से आए हैं, लेकिन इस दुनिया को जो यह अवधारणा दी है वो स्पेन ने दी है, या स्पेन ने इस दुनिया में नीति निर्देशक तत्वों की शुरुआत की। आगे बढ़ते हैं। नीति निर्देशक तत्व जो भारतीय संविधान है उसके भाग चार में शामिल किए गए हैं। याद रखना, भाग चा, भाग चार में 36 से लेकर इक्यावन तक, कहां तक? 36 से लेकर इक्यावन के आर्टिकल तक ये शामिल है हमारे संविधान में। दो मूल रूप से काम करते हैं, ये एक लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना करने का काम करते हैं, या राज्य की जो पुलिस राज्य या तानाशाही राज्य होता है उसके विपरीत लोक कल्याणकारी स्वरूप को प्रदर्शित करने का काम करते हैं, या राज्य को प्रेरणा या नीति निर्माण में सहायता प्रदान करने का काम करते हैं। याद रखिएगा, ये गैर न्यायोचित हैं, अर्थात इनके हनन होने पर न्यायालय नहीं जाया जा सकता या न्यायालय जाने की जो है वो शक्ति प्रदान नहीं की गई है, अर्थात ये गैर न्यायोचित है या इनकी जो प्रकृति है वो गैर न्यायोचित होती है। इनको विद्वानों द्वारा बड़े मोटे तौर पर तीन श्रेणियों में बांटा जा सकता है या बांटा जाता है। पहले नीति निर्देशक सिद्धांत वे जो समाजवाद की अवधारणाओं को पूरा करते हैं, समाजवादी नीति निर्देशक कहलाते हैं। गांधीवाद की अवधारणा को पूरा करने वाले गांधीवादी सिद्धांत कहलाते हैं। और उदार बौद्धिक सिद्धांत वे हैं जो उदार समाज की स्थापना करने की कोशिश करते हैं। ये पूरे आर्टिकल्स याद नहीं करने आपको, केवल ये पांच आर्टिकल याद कर लीजिए जो गांधीवादी हैं। कैसे याद करेंगे, बड़ा सिंपल है। सबसे पहले आर्टिकल 40, 40 के बाद 46, 47, 48, तीन तो क्रम से हैं, 46, 47, 48, 40, 46, 47, 48, चार हो गया, और एक उसमें बीच में डालना है 43 का, 40 तीन बढ़ा है 43, तीन बढ़ा है 46, फिर 47 और 48, ऐसे पांच आर्टिकल हैं। ये आप याद कर लीजिए जो गांधीवादी सिद्धांतों को दर्शाते हैं। अब इसके बारे में कुछ कोटेशंस आते हैं जो थोड़े कठिन पड़ते हैं, याद रखिए कुछ कोटेशंस पूछे जाते हैं एग्जाम में जो इससे रिलेटेड है या नीति निर्देशक सिद्धांतों से संबंधित हैं और कठिन होते हैं, तो थोड़ा सा हम उन पर फोकस कर लेते हैं। देखिए, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत एक ऐसे चेक हैं जो बैंक की सुविधा अनुसार अदा किया जाता है। बड़ा ही फेमस कोटेशन है और ये कोटेशन जो है के टी शाह द्वारा दिया गया था। याद रखिए, के टी शाह का कोटेशन है कि नीति निर्देशक सिद्धांत एक ऐसा चेक है जो राज्य द्वारा अपनी सुविधा अनुसार विड्रॉ किया जाएगा, दिया जाता है। तो याद रखना ये कोटेशन किसका है, के टी शाह का। आगे बढ़ते हैं। नीति निर्देशक तत्व ऐसे आदेश हैं जो संविधान द्वारा राज्य को दिए गए हैं। याद रखिए नीति निर्देशक सिद्धांतों को आदेश किसने कहा है? नीति निर्देशक सिद्धांतों को आदेश कहा है अमर नंदी ने। यह अमर नंदी कहते हैं कि संविधान द्वारा राज्य को जो आदेश दिए गए हैं वही नीति निर्देशक तत्व है। आगे बढ़ते हैं। नीति निर्देशक सिद्धांत राज्य के अधिकारियों के लिए लिए नियम और उनके लिए शिक्षा मूल्य है। ये कोटेशन किनका है? बी एन राव, बड़े ही अच्छे व्यक्ति थे। बी एन राव जो है इन्होंने आ, क्या कहा? बी एन राव ने कहा कि जो सरकारी अधिकारी हैं उनके लिए ये नियम है या उनके लिए नियम का काम करते हैं और शिक्षाप्रद कार्य या शिक्षाप्रद मूल्य है उनके लिए, ये कहने का काम करते हैं बी एन राव। कोटेशन याद रखना है। आदर्श आजादी और आदर्श भवन के रूप में इनको संज्ञा दी है बी एन राव, सॉरी भीमराव अंबेडकर ने। याद रखना भीमराव अंबेडकर ने नीति निर्देशक तत्वों को आदर्श आजादी कहा है या आदर्श भवन कहा है। ये स्पेशल पॉइंट है, हमें याद रखना है। डीपीएसपी संविधान का विवेक है जो संविधान के सामाजिक दर, दर्शन का प्रतीक है। डीपीएसपी सामाजिक दर्शन का प्रतीक है या डीपीएसपी संविधान का विवेक है, दो अलग-अलग तरीके से भी पूछे जाते हैं। ऐसे पूछा जाता है कि डीपीएसपी को संविधान का विवेक किसने कहा। याद रखना ग्रेनविल आस्टिन जो प्रसिद्ध आलोचक रहे हैं, समाज राजनीतिक विश्लेषक रहे हैं, इन्होंने संविधान के राजनीतिक नीति निर्देशक तत्वों को या नीति निर्देशक तत्वों को विवेक कहा है संविधान का, या संविधान को सामाजिक दर्शन का प्रतीक कहा है। ये दोनों ही बातें याद रखनी है। और थोड़े से पॉइंट्स पे फोकस कर लेते हैं। डीपीएसपी मात्र उद्देश्य और आकांक्षाओं का घोषणा पत्र है, ये केसी वियर ने कहा है। एक आलोचना आलोचक रहे हैं ये संविधान के। इन्होंने कहा कि मात्र उद्देश्य और आकांक्षाओं का घोषणा पत्र कह लो आप इनको, नीति निर्देशक तत्व को, ये कहा केसी वियर ने। डीपीएसपी का उद्देश्य जनता को मूर्ख बनाना और भ्रमित करना है, ये किसने कहा? राघवाचारी ने। याद रखना एन आर राघवाचारी, ये कौन है? एन आर राघवाचारी जो है ये संविधान में भी बहुत सारे प्लेसेस पे आपको कोटेशन के रूप में देखने को मिलेगा। इन्होंने आलोचना करते हुए कहा कि संविधान का, डीपीएसपी का उद्देश्य जनता को मूर्ख बनाना, बहकाना है, ये राघवाचारी का कथन है। डीपीएसपी पवित्र दस्तावेज है, डीपीएसपी को पवित्र दस्तावेज के टी शाह ने कहा है। ग्रेनविल आस्टिन ने नीति निर्देशक तत्व और अधिकारों को संविधान की मूल आत्मा का। अब यहाँ बहुत बड़ा कंफ्यूजन होता है। देखो अगर हमसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि संविधान की आत्मा क्या है, तो प्रस्तावना को संविधान की आत्मा कहा जाता है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने किसे संविधान की आत्मा कहा, तो उन्होंने आर्टिकल 32 को संविधान की आत्मा कहा है। और अगर हमसे पूछा जाए कि ग्रेनविल आस्टिन ने किसे संविधान की आत्मा कहा है, तो ग्रेनविल आस्टिन जो है इन्होंने नीति निर्देशक तत्व और अधिकार दोनों को ज्वाइंट रूप से संविधान की आत्मा कहा है। अंबेडकर ने निर्देशक तत्वों को अनुदेश कहा है, याद रखना, किसी ने इनको आदेश कहा, किसी ने इनको अनुदेश कहा, तो भीमराव अंबेडकर ने इनको अनुदेश कहा है, ये याद रखना है। भावनाओं का स्थायी कूड़ाघर कहा किसने? टी टी कृष्णामाचारी। हमें पता है प्रारूप समिति के एक सदस्य थे टी टी कृष्णामाचारी, इन्होंने डीपीएस को डीपीएसपी को भावनाओं का स्थायी कूड़ाघर कहा है। निर्देशक तत्व संविधान के जीवन देने जीवन देने वाली व्यवस्था है, एल एम सिंघवी ने कहा। हमें पता है कि जो पंचायती राज व्यवस्था है उसके लिए एक विशिष्ट समिति बनाई गई थी एल एम सिंघवी की अध्यक्षता में, इनको हम वहाँ पढ़ते हैं। इन्होंने एक सेंटेंस बोला है कि नीति निर्देशक तत्व संविधान को जीवन देने वाले तत्व हैं या जीवन देने वाली व्यवस्था है, एल एम सिंघवी का कथन है। आगे बढ़ते हैं, अब हम अनुच्छेद पे आते हैं। इससे रिलेटेड जो अनुच्छेद हैं वो आर्टिकल 36 से लेकर 51 में दिए गए हैं, इनको हम थोड़ा सा आ, समझ लेते हैं, थोड़ा याद कर लेते हैं। आपको पता है कि जब भी कोई भाग शुरू होता है, जैसे भाग चार शुरू हो रहा है, तो उसका जो पहला आर्टिकल होगा वो हमेशा राज्य की परिभाषा को दर्शाएगा। तो यहाँ पे भी आर्टिकल 36 जो है वो राज्य की परिभाषा को दर्शाएगा, याद रखना है। आर्टिकल 37 जो है वो कहेगा कि किन सिद्धांतों के आधार पर नीति निर्देशक काम करेंगे, तो ये इसके इसके अंदर समाहित सिद्धांतों की बात करता है, या ये यूँ बताता है कि लोक कल्याणकारी सिद्धांतों को अपनाना ही नीति निर्देशक तत्व का उद्देश्य होगा। यहीं पे इनकी प्रकृति पता चलती है कि नीति निर्देशक तत्व जो है इनकी प्रकृति गैर न्यायोचित है या इनको पाने के लिए हम कोर्ट नहीं जा सकते। आर्टिकल 38 कहता है राज्य द्वारा जन कल्याण के लिए सामाजिक व्यवस्था को बढ़ाना है। थोड़ा सरल शब्दों में कहें तो आर्टिकल 38 कहता है कि राज्य सामाजिक कल्याण को बढ़ावा देने का काम करेगा या ऐसा कार्य करेगा जिससे सामाजिक कल्याण की अभिवृद्धि हो, समाज में सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय की स्थापना हो। ये कहता है 38 वाला आर्टिकल। ये तीन आर्टिकल बड़े सरल से हैं, याद करना। 36 में राज्य की परिभाषा, 37 सिद्धांत बताएगा कि इन सिद्धांतों पर आधारित है, और 38 उसका उद्देश्य बताता है। तो तीन ऐसे याद करना है, परिभाषा, सिद्धांत और उद्देश्य। 39 से हमें अलग से याद करना है। 39 में पांच छह बातें कही गई है कि राज्य द्वारा अनुसरण किए जाने वाले कुछ नीति निर्देशक सिद्धांत होंगे कि वह लोक कल्याण की व्यवस्था करेगा, वह सभी को काम मिले ऐसी व्यवस्था करेगा, ऐसी पांच छह बातें कही गई है इसके अंदर। तो याद रखना कि राज्य को कौन कौन से कार्य करने हैं, इनका जो इंटीग्रेशन है वो 39 में दिया गया है। हमें ये सारे आर्टिकल्स याद करने हैं। 39 है समान न्याय और निःशुल्क कानूनी सहायता की बात करेगा।
39 क्या करेगा? समान न्याय और निशुल्क कानूनी सहायता। अब यहाँ से हमको एक एक आर्टिकल्स याद करना है तो हम कुछ ना कुछ तरीका अपना लेते हैं, कोड बना करके किसी न किसी माध्यम से याद करते हैं। तो मैं एक स्टोरी बना लेता हूं इसको याद करने के लिए। आर्टिकल 40 से याद करते हैं हम। ये तो बाकी के तीन तो हमें एक उद्देश्य बताए, एक परिभाषा बताएगा, एक सिद्धांत बताएगा, एक उद्देश्य बताएगा, तो याद हो जाते हैं। आर्टिकल 40 दिया हुआ है ग्राम पंचायतों का गठन। तो आप 40 याद कीजिए कि जो 40 लोग हैं उन्होंने मिलकर के पंचायत बना दी, यह हमने ऐसे याद कर ली, और पंचायत में बने सरपंच जी। अब सरपंच जी जो है वो अपने सदस्यों को क्या देने वाले हैं, तो वो वादा करते हैं भैया कि हम काम देंगे, शिक्षा देंगे और आर्थिक सहायता देंगे। तो 41 क्या हो जाएगा, कुछ मामलों में काम पाने का अधिकार, शिक्षा पाने का अधिकार और सार्वजनिक सहायता पाने का अधिकार। तो ये सरपंच जी, अब 40 में हमें याद हो गया सरपंच है, 40 में क्या है, सरपंच है। तो 41 में सरपंच जी लोगों को क्या दे रहे हैं, लोगों को दे रहे हैं काम दे रहे हैं, शिक्षा दे रहे हैं और आर्थिक सहायता दे रहे हैं। तो 41 याद हो जाएगा आपको। और आगे बढ़ते हैं 42, ये न्यायोचित और मानवीय दशा। तो अब लोगों ने पूछा कि काम तो दोगे, काम कैसा दोगे, तो बोले कि चलो काम मैं ऐसा दूंगा जो न्यायोचित हो। फिर महिलाओं ने कहा कि हमें कैसा काम दोगे, तो उनको कहा तुम्हें काम के साथ छुट्टी भी देंगे, प्रसूति अवकाश। तो 42 में दो चीजें हैं, याद रखना, 42 में ये दो चीजें हो गई, न्यायोचित दशा में काम और प्रसूति अवकाश। तो हमारी एक स्टोरी बनती जा रही है। 40 में हमने सरपंच को बनाया है, सरपंच ने 41 में क्या किया, तीन चीजें दे दी, काम दे दिया, शिक्षा दे दी और आर्थिक सहायता दे दी। 42 में सरपंच जी से पूछा लोगों ने कि काम कैसा दोगे, तो उन्होंने कहा न्यायोचित कार्य दूंगा। महिलाओं ने पूछा हमें क्या दोगे, तो उन्होंने कहा हम आपको प्रसूति अवकाश वाली छुट्टियां देंगे। फिर सरपंच जी ने आगे बढ़ के कहा अपने भाषण में कि कर्मचारियों को मैं इतना पैसा दूंगा या वेतन इतना दूंगा, देखो मैं न्यायोचित काम दूंगा। फिर नेक्स्ट बात उन्होंने कही कि मैं वेतन भी दूंगा साथ में, मतलब केवल काम नहीं कराऊंगा, वेतन वाला काम कराऊंगा, वेतन भी दूंगा जिससे आपका गुजारा हो जाए, या कर्मचारियों को जीविका उपार्जन के लिए वेतन दिया जाएगा, या न्यूनतम वेतन की बात करता है ये आर्टिकल। तो 43 तक हमें याद हो गया। 43 के बाद 43 ए में तो फिर उन्होंने कहा कि अगर सरपंच जी कह रहे हैं, देखिए पहले पॉइंट में कहा कि काम देंगे, शिक्षा देंगे और आर्थिक सहायता देंगे, फिर न्यायोचित काम देंगे, फिर काम के बदले पैसे भी देंगे, और अगर अच्छा काम करोगे तो फिर हम उद्योगों या प्रबंध में आपको भागीदार बनाएंगे। कर्मचारियों का प्रबंधन में भागीदार बनाया जाना, सहभागी बनाया जाना, ये 43 ए में है। और अगर और ज्यादा काम करोगे तो हमको समितियों में शामिल कर लेंगे। तो 43 बी क्या कहता है कि सहकारी समितियों की स्थापना। यहाँ तक आपको पांच बातों को एक दूसरे के साथ जोड़ लेना है ये याद करने के लिए। हमने अपने आप में ही एक स्टोरी बनाई है। 40 में बने सरपंच जी, उनसे गांव वालों ने पूछा हमें क्या दोगे, तो उन्होंने कहा काम देंगे, शिक्षा देंगे, आर्थिक सहायता देंगे या लोक सहायता देंगे। फिर काम कैसा देंगे, तो न्यायोचित देंगे, काम के बदले में पैसा भी देंगे, अच्छा काम करोगे तो प्रबंध में भागीदार बना लेंगे, और, और अच्छा काम करोगे तो समितियों के सदस्य बना देंगे।
आगे बढ़ते हैं 44। अब देखो चार और चार एक जैसा दिखता है, ये चार भी, ये चार में दोनों में कोई अंतर नहीं है, ये दोनों समान है, तो समान नागरिक संहिता क्या हो जाएगा 44 में, समान नागरिक संहिता, ये याद हो गया हमें। 45, 45 कैसे लिखा है, चार पांच, तो अभी हमें नेक्स्ट पॉइंट लिखना है छह। चार पांच में क्या है कि छह वर्ष तक के बच्चों, याद रखना चार पांच में लिखा है कि छह वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क प्राथमिक पूर्व शिक्षा देने या उनके लिए पोषण की व्यवस्था करने का काम राज्य करेगा, ये 45 में लिखा हुआ है। आगे बढ़ते हैं, अब सरपंच जी फिर से आ जाते हैं। सरपंच जी के पास जो है पिछड़े वर्ग के लोग, एस टी एस सी, अनुसूचित जाति जनजाति के लोग जाते हैं कि हमें क्या दोगे, तो वो बोले हम भी आपको वही देंगे जो ऊपर दिया था। तो अनुसूचित जाति जनजाति के लिए शिक्षा, आर्थिक सहायता, काम आदि का अधिकार, ये कहाँ लिखा है, 47 में लिखा है, याद रखना। 47, 47 कैसे याद करेंगे, देखो 47 में ये चार की तो सीरीज ही चल रही है, पूरा चार चल रहा है, पीछे सात लिखा हुआ है, सात से हो जाता है स्वा-, स्वास्थ्य। मैं लिखूं सात हिंदी में तो स से सात और स से स्वास्थ्य याद हो जाता है। तो स्वास्थ्य, पोषाहार, पोषण स्तर आदि को बनाए रखने का काम करता है 47। पोषाहार के स्तर, जीवन स्तर, जन स्वास्थ्य की स्थिति को बेहतर करना आदि के काम कौन करता है, राज्य 47 के तहत करता है। याद हो गया होगा। 48 में दिया है कृषि और पशुपालन, याद रखना 48 में कृषि और पशुपालन, तो ऐसे याद कर सकते हैं कि चार घंटे अगर कृषि कर ली तो पैसे खूब कमा लोगे, उसमें आपका काम हो जाएगा। अगर आप पशुपालन करोगे तो आठ घंटे करना पड़ेगा, मतलब जितने पैसे कृषि में चार घंटे में कमाए जा सकते हैं, पशुपालन में उतने ही आठ, आठ घंटे काम करके कमाने पड़ते हैं। याद रख सकते हैं, याद रखने के लिए अलग अलग तरीके हम अपना लेते हैं कभी कभी। 48 ए में दिया हुआ है पर्यावरण। देखिए ए वाले जो आर्टिकल्स दिए हैं ना, ये सारे के सारे वो आर्टिकल्स हैं जो बाद में जोड़े गए हैं। तो 48 है पर्यावरण संरक्षण। अब कृषि और पशुपालन इतना किया कि सारे पशु सारा चारा चर गए, सारे कृषि के चक्कर में पेड़ काट दिए, तो फिर उनके संरक्षण की बात करनी पड़ी। तो 48 में कृषि पशुपालन था, उसी से जोड़कर 48 को ए को याद कर लें कि पर्यावरण जब कृषि ज़्यादा होने लगी तो कृषि का पर्यावरण पर इफेक्ट पड़ा, उसको कम करने के लिए पर्यावरण संरक्षण की बात करनी पड़ी। 49 है स्मारकों, राष्ट्रीय महत्व के संस्थानों और वस्तुओं के संरक्षण, बड़ा सिंपल है, 49 याद रख लेना। अब अगले आप पे आते हैं 50। 50 में हम ऐसे बोलते हैं ना 50 50 मतलब आधा आधा, तो यहाँ वही बात की जा रही है का, न्यायपालिका का कार्यपालिका से अलगाव या पृथक्करण। 50 50 किसके किसके बीच में, कार्यपालिका का न्यायपालिका से पृथक्करण, 50 50 हो गया। तो 50 में क्या है, दोनों के बीच में आधा आधा, कार्यपालिका के पास आधा, न्यायपालिका के पास आधा। 51 में अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा। तो देखिए अगर अंतर्राष्ट्रीय शांति बनाए रखी तो इक्यावन रुपए का पुरस्कार मिलेगा, ऐसे याद कर सकते हैं, इक्यावन रुपए का पुरस्कार मिलेगा अंतर्राष्ट्रीय शांति बनाए रखने में। तो ऐसे हमने ये आर्टिकल्स याद कर लेने हैं, इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, इसलिए याद करना है ये सारे आर्टिकल। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट जो है वो मौलिक कर्तव्य है। हमें पता है कि मूल संविधान में ये चीज़ नहीं थी, मूल संविधान में मौलिक कर्तव्य नहीं थे, तो मूल संविधान में नहीं थे तो बाद में जोड़े गए। चार ए जो भाग था भारतीय संविधान का भाग चार ए या इक्यावन ए, इक्यावन क बोले या इक्यावन ए बोले एक ही बात है। इस अनुच्छेद में जो है इन आर्टिकल्स को जोड़ा गया। कहाँ से आए हमारे संविधान में? तो देखिए, जो समाजवादी देश हैं उनमें ये जनरली पाए जाते हैं, लोकतांत्रिक देशों में नहीं पाया जाता, लेकिन हमने समाजवाद के इस गुण को धारण किया और हमारे संविधान में कर्तव्यों को जोड़ा। 1976 में बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा इनको जोड़ा गया था, याद रखना है। बयालीसवें संविधान संशोधन से हमने क्या जोड़ दिया? 1976 में मूल कर्तव्यों को जोड़ दिया। किसकी सिफारिश पर? तो एक समिति बनाई गई थी, स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर इनको जोड़ा गया था। स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर 10 कर्तव्य जो हैं वो जोड़े गए थे या 10 कर्तव्यों को शामिल किया गया था। बाद में इनकी संख्या बढ़ाकर 11 कर दी। कब कर दी गई? जब हमने 21 का नाम का एक आर्टिकल जोड़ा नाइनटीन एटी छियासीवें संविधान संशोधन 2002 के माध्यम से, तो फिर इसी के साथ एक कर्तव्य और जोड़ दिया गया और वो एक कर्तव्य जुड़ जाने से इनकी संख्या 11 हो गई कुल। ये 2002 में जोड़ा गया था 86वें संविधान संशोधन से, ये याद रख लेना। इसमें एक समिति स्वर्ण सिंह समिति के साथ में एक समिति और याद करना है। 1999 में एक समिति बनी थी जिसका नाम है वर्मा समिति। क्या नाम है? वर्मा समिति। तो वर्मा समिति का संबंध भी मूल कर्तव्यों से है। वर्मा समिति ने सिफारिश की थी कि कुछ मूल कर्तव्य और हैं जो जोड़े जाने चाहिए इसमें, खैर जोड़े नहीं गए, याद रखना। हमें मूल कर्तव्यों के बारे में बहुत ज़्यादा डिटेल पे नहीं जाना है, केवल इनकी शुरुआत कैसे हुई भारतीय संविधान में स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर आए, 1976 में बयालीसवें संविधान संशोधन से जोड़े गए। मूल रूप से 10 ही कर्तव्य थे, मूल संविधान में तो थे ही नहीं, बाद में इनको 10 जोड़ दिया गया और आगे इनकी संख्या बढ़ा दी गई तो 11 हो गए। ग्यारहवा जो है वो 2002 में छियासीवें संविधान संशोधन से जोड़ा। पिछली परीक्षा में एक प्रश्न आया था इन्हीं कर्तव्यों में से, जिसमें एक कर्तव्य में डिटेल बात पूछी थी, तो उस पे चलते हैं अपन। तो 11 कर्तव्य जो हैं वो सभी को याद करने हैं, अगर आप याद कर पाए तो जरूर याद कीजिएगा। पहला कर्तव्य, भारतीय नागरिकों का यह कर्तव्य होगा कि वह पालन करे, वह संविधान का पालन करे, उनके आदर्शों, संस्थाओं, राष्ट्रध्वज का आदर करे। तो मैं इसमें से एक शब्द निकाल लेता हूँ खुद के याद करने के लिए, आदर करे। सबसे पहले हम कहीं पे भी जाते हैं तो हम किसी का आदर सम्मान करते हैं ना, प्यार से बोलते हैं, आदर करते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट क्या है? आदर करना। तो पहले पॉइंट में क्या, किसका आदर करें? राष्ट्रीय संस्थाओं, राष्ट्रीय ध्वज, राष्ट्रीय गान आदि का आदर करें, ये पहला पॉइंट कहता है। तो पहला कर्तव्य याद हो जाएगा। दूसरे पे आते हैं, स्वतंत्रता के लिए हमारे राष्ट्रीय आंदोलनों को प्रेरित करने वाले उच्च आदर्शों को हृदय में समझोए रखें। तो दूसरा पॉइंट हम याद कर लेते हैं, आदर्श।
अब देखो, आदर कर दिया हमने किसी का तो वो हमें आदर्श नजरों से देखता है, हमें एक अच्छा इंसान समझता है। तो दूसरा पॉइंट हो जाएगा आदर्श। किन आदर्शों को? हमारे राष्ट्रीय आंदोलनों को प्रेरित करने वाले उच्च आदर्शों को हृदय में संजोए रखें, ये दूसरा पॉइंट कहता है। तीसरे पॉइंट पे आते हैं, भारत की प्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करें। तो यहाँ तो तीन में तीन पॉइंट ही हैं, भारत की प्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करें। तो ये पॉइंट है, इसलिए तीन में तीन बातें की गई हैं, भारत की प्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करें, तीसरा याद हो जाएगा। भारत की रक्षा करें। अब देखो ये भारत है तो कोई किसी की भी रक्षा करनी है तो आप उसके चारों कोनों पर चार सिपाही खड़े कर दो तो उसकी रक्षा हो जाएगी। सुरक्षा के लिए हम ऐसे ही करते हैं। तो चार में क्या हो जाएगा? चार में हो जाएगा सुरक्षा। ऐसे ही चार से याद रख लेना, भारत की रक्षा करें। अगला पॉइंट है, भारत के सभी लोगों में समरसता और समान भ्रातृत्व की भावना का विकास करें। तो पांचवा पॉइंट है भावना, है ना। पांच में क्या लिखना है? समरसता और समान भ्रातृत्व की भावना का विकास करें। ऐसे करके आपको एक एक पॉइंट्स निकालना है, एक छोटा छोटा शब्द जिससे उस पॉइंट को छह नंबर को कनेक्ट कर लें और हमें क्रम से इनको याद रख लेना है। जैसे मैंने अपने हिसाब से याद रखा है कि साथ में हमेशा स्वास्थ्य और प्रकृति होती है, तो प्रकृति की बात कहाँ होगी? प्राकृतिक पर्यावरण की रक्षा और उसका संवर्धन साथ में होगा। ऐसे आप उसको लिंक कर सकते हैं। अब आप बाकी के लिंक कर लीजिएगा। एक जो ग्यारहवा है, ये हमें पता है कि छियासीवें संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया और ये जो शिक्षा का अधिकार है उसके विपरीत या उसी को पूरी तरह से कंप्लीट करने के लिए जोड़ा गया। माता-पिता का यहाँ कर्तव्य होगा कि वहाँ बच्चों को स्कूल भेजे। देखिए इक्कीस का में क्या कहा गया कि स्कूल में जो शिक्षा दी जाती है छह से चौदह वर्ष के बच्चों को, वो देना राज्य का कर्तव्य होगा। तो राज्य का जब कर्तव्य बनाया तो स्कूल में बच्चों को भेजना भी तो, तो माता-पिता का कर्तव्य बना दिया कि माता-पिता का कर्तव्य होगा कि अपने छह से चौदह वर्ष के बच्चों को स्कूल भेजे। ये हमारा ग्यारहवां कर्तव्य है, ये अलग से याद कर लेना आप। हमने सारे आर्टिकल्स याद किए राज्य के नीति निर्देशक तत्व के, और आ, हमने याद किया कि कौन-कौन से मौलिक कर्तव्य हैं। मैं आपको तरीका सिखा रहा हूँ किस तरीके से याद किया जा सकता है। तो एक ये क्विक रिवीजन के फॉर्मेट में हम जल्दी-जल्दी रिवाइज करने चाह रहे हैं ताकि हम संविधान के जो 10 क्वेश्चन आए हमारे एग्जाम में उनको पूरा कर पाएँ। अब क्योंकि ये वीडियो बहुत लंबा हो चुका है तो मैं इसको सेकेंड पार्ट में डिवाइड करना चाहूँगा क्योंकि बहुत बड़ा हो जाएगा इससे। तो आगे हमें भारत का राष्ट्रपति पढ़ने हैं, भारत की संसद पढ़नी है, हमारे संविधान संशोधन पढ़ने और न्याय व्यवस्था पढ़नी है। केवल ये इतना और पढ़ लिया जाएगा तो हमारा जो ये पूरा यूनिट है वो कंप्लीट हो जाएगा। ए, इस यूनिट में जो पॉइंट बचे हुए हैं वो मैं इससे नेक्स्ट वीडियो में करूंगा क्योंकि बड़ा लंबा हो रहा है वीडियो। आप सबको मैं पहले ही बता चुका हूं कि एग्ज़ाम का क्रूशियल टाइम है, यहाँ हम सब लोगों को धैर्य रखना है और केवल और केवल कंटेंट्स, कौन-कौन से टेबल के रूप में जो कंटेंट होते हैं वो याद करने हैं। आप लोग अपना टाइम बहुत क्रूशियल है, बहुत बहुत ज़रूरी समय है ये, इस समय रिवीजन करना है ताकि हम एग्ज़ाम में जब बैठे तो हमें सारी चीज़ें स्पष्ट रूप से याद रहें।
मैं सब लोगों को इसी पैटर्न को फॉलो करने के लिए बोलता हूँ। आप लोगों को जो भी समस्या हो वो आप कमेंट करके बता सकते हैं। आ, मैं आपके लिए बहुत मेहनत करके ये वीडियो बना रहा हूँ, तो अगर आपको अच्छा लगता है तो आप कमेंट कर सकते हैं। धन्यवाद।